भाई Personal Finance एक टूल है जो आपकी लाइफ का पार्ट होना चाहिए।
ओके। ठीक है।
And just like any other tool ये आपकी लाइफ का पार्ट होना चाहिए, आपकी लाइफ नहीं होना चाहिए।
ओके, आपकी लाइफ का पार्ट होना चाहिए, लाइफ नहीं होना चाहिए।
जैसे
ओके। <laughs>
जैसे ये मेरे पास फ़ोन है तो अब कुछ लोग पूरा दिन फ़ोन में ही लगे रहते हैं, उनका स्क्रीन टाइम बारह घंटे चौदह घंटे, और ऐसा नहीं कि वो बहुत प्रोडक्टिव या बहुत कुछ एफिशिएंट काम कर रहे हैं, बट ब्राउजिंग ने निकाल दिया, यूट्यूब पे वीडियोस देख ली, व्हाट्सएप पे मैसेज फॉरवर्ड कर दिए।
हाँ, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
उन लोगों के
बिल्कुल। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के क्रिएटर टॉक एपिसोड के अंदर। आज के हमारे गेस्ट है Srijan Bhardwaj, जो कि एक Cryptocurrency में है, Personal Finance में है और डिजिटल मार्केटर भी है और एक प्रॉब्लम सॉल्विंग, एक प्रॉब्लम सॉल्वर है वो। तो हम आज इनसे काफी सारी बातें करने वाले Cryptocurrency पे, Personal Finance के ऊपर क्या होता है, कैसे हम हमारा Personal Finance मैनेज कर सकते हैं। तो इस पॉडकास्ट को पूरा देखिएगा जरूर, अंत तक बने रहिएगा इस पॉडकास्ट के अंदर। चलिए शुरू करते हैं। हेलो सृजन भाई, कैसे हैं आप?
मैं बढ़िया हूँ शाहबाज भाई, आप कैसे हैं?
बस बस मैं भी काफी अच्छा हूँ। तो सृजन भाई, जस्ट मैंने तो आपका Introduction एक दे दिया, लेकिन आप अपने बारे में थोड़ा सा बता दीजिए हमारी ऑडियंस को, ताकि वो लोग अच्छे से वो समझ पाए आपको।
ओके, तो बाय क्वालिफिकेशन मैं एक इंजीनियर हूँ, लाइक मोस्ट ऑफ द जनता, और बाय प्रोफेशन uh, मेरा खुद का बिजनेस है, so I am entrepreneur. But जैसे आपने बोला तो मेरे को खुद को like I think I am more of a problem solver rather than an entrepreneur.
Okay.
तो बहुत सारी चीज़ें करता रहता हूँ, उसमें से जो सक्सेसफुल हो जाती है उसे एंटरप्रेन्योरशिप कह देते हैं, जो नहीं होता उसे लोग ऐसे बोल देते हैं कि चला नहीं, बट मेरे लिए तो प्रॉब्लम ही है।
Okay. Okay. <laughs> Okay.
And पिछले कुछ सालों से I have also been into investing in personal finance. और बाकी हाँ, मतलब I like to sleep a lot, I like to play a lot of sports, तो वो एक अलग पार्ट ऑफ लाइफ है। तो मैं कभी ऐसा नहीं रखता कि पिछले डेढ़ साल से कि सिर्फ काम काम काम। I have started finding a balance. तो अभी my life is around work of course, but at the same time I like playing, जैसे मैंने बताया स्पोर्ट्स वगैरह हो गए, वीडियो गेम्स हो गए, reading, watching movies, spending time with my family.
Okay.
तो थोड़ा सा लास्ट कुछ सालों में from a very hustler mindset थोड़ा सा एक लाइफ वर्क बैलेंस वाले माइंडसेट पर आया हूँ। तो या
Okay. Okay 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 great. Okay, तो सृजन भाई, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जैसे आपने सब कुछ किया है, जैसा मैं आपको जानता हूँ कि आपने डिजिटल मार्केटिंग में काम किया है, आपने Personal Finance में किया है, आप पब्लिक स्पीकिंग भी, मतलब तो, सभी चीज के अंदर रहे हैं, तो बताएंगे कि आपकी जर्नी स्टार्ट कैसे हुई थी? सबसे पहले आप क्या काम कर रहे थे, फिर then आपने नेक्स्ट क्या किया, तो थोड़ा एक सीक्वेंस में बताएंगे जिससे वो ज्यादा समझ पड़े हमें भी।
हाँ जी, मतलब मैं अपनी जर्नी के लिए ना थोड़ा चाइल्डहुड में लेके चलूंगा, क्योंकि मेरे को लगता है कि हर बच्चे की जर्नी, हर इंसान की जर्नी उसकी फैमिली से शुरू होती है और स्टार्टिंग से बहुत फ़र्क पड़ता है।
ऑफ कोर्स।
जैसे मेरे पेरेंट्स हिंदी में पीएचडी हैं, तो उनको यूनिवर्सिटी टॉपर वगैरह हैं।
Okay.
तो मैं एक ऐसी फैमिली से हूँ जिसमें मोस्टली इतने बड़े लोग हैं वो या तो टीचर हैं या Government Job में हैं।
Okay. ओके।
तो और मेरे आसपास जिस घर में मैं सत्रह अठारह साल रहा वो सारे लोग आसपास के टीचर्स ही थे। तो मैं हमेशा से एक ऐसे एनवायरनमेंट में था जहाँ बुक्स की कमी नहीं थी।
अच्छा।
मतलब आप अगर इतने सारे टीचर्स के पास रहते हो तो आपको कभी भी ऐसा नहीं होता कि किसी एकेडमिक चीज़ की कमी हो, कोई ना कोई आपको दिख जाता है।
ओके। बिल्कुल।
तो मेरा स्टार्टिंग से इंटरेस्ट आ गया था पढ़ने वगैरह में, रीडिंग में। तो मुझे ये चंपक, नंदन, बालहंस वगैरह आती थी, वो चाचा चौधरी आता था, शक्तिमान की कॉमिक्स और जितनी कॉमिक्स आती थी।
हाँ हाँ हाँ।
Then जैसे जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे, महात्मा गांधी वगैरह, भगत सिंह, इन सब की पढ़ना, ये सारे बुक्स वगैरह मेरे को पढ़ने का शौक लग गया था बचपन से ही।
हाँ। हाँ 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 हाँ। ओके।
तो स्पोर्ट्स में भी बहुत शौक था, तो मैं खेलता वेलता रहता था। तो जब मैंने टेंथ करी उसके बाद मैंने साइंस ली।
हम्म।
अ, मेरे को था कि मेरे को इंजीनियर बनना है। और उसके बाद जब मैं सो बिल्कुल ऐसा होता है ना, आप टेंथ करते हो तो आपको लगता है मैं आईआईटी कर लूंगा, मैं तो बस सीधा आईआईटी जाऊंगा।
Okay. Of yes yes yes.
तो मैं फिफ्थ क्लास तक टॉपर भी था, उसके बाद नहीं रहा। मतलब एट्थ नाइन्थ तक भी मेरे ठीक ठीक मार्क्स आते थे, like Eighty eighty five percent ऐसे।
Okay. ओके.
तो जब मैंने कोचिंग ज्वाइन करी साइंस की, मतलब जो कोचिंग इंस्टीट्यूट जैसे फिटजी वगैरह होता है, तो मुझे समझ आ गया कि आईआईटी तो नहीं निकलेगा मतलब।
हम्म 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 हम्म, अच्छा।
<laughs> तो मैंने बहुत जल्दी एक्सेप्ट कर लिया। बट मेरे अंदर उस टाइम इतनी, हाँ टाइम वेस्ट नहीं करा, पर मेरे अंदर उस टाइम इतनी हिम्मत नहीं हुई कि मैं अपने पेरेंट्स को बोल सकूं कि ऐसा मैं मतलब कोचिंग छोड़ना चाहता हूँ, मेरे को नहीं लगता मेरा आईआईटी निकलेगा।
ओके, अच्छी बात है, टाइम वेस्ट नहीं किया। <laughs> ओके। ओके। अच्छा।
क्योंकि मेरे को था कि यार मैं इतने एकेडमिक बैकग्राउंड से हूँ, मतलब मेरी फैमिली में सारे टॉपर्स हैं, कोई भी गोल्ड मेडल से या यूनिवर्सिटी टॉपर वाले कम लेवल पे नहीं है, सारे डबल मास्टर्स पीएचडी ऐसे वाले लोग हैं।
हाँ। ओके। ओके। अच्छा।
तो एक थोड़ा सा वो चीज़ फील होती थी। और उसके बाद मैं इसी टाइम के अराउंड स्कूल में पहली बार फेल भी हुआ था फिजिक्स में।
हाँ। <laughs> ओके।
तो मेरे दो तीन नंबर आए थे, दो या तीन नंबर आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव। तो वो मुझे याद है कि मेरे को आज तक इंसिडेंट याद है कि उस दिन ना मेरे को छः महीने लग गए थे और शाहबाज भाई उस चीज़ को एक्सेप्ट करने में।
ओके। ओके।
बट जब मैंने छः महीने बाद उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया था ना, मैं खूब रोया था।
हम्म।
बट उसके बाद ना मेरे को फ़र्क नहीं पड़ा था फेलियर से।
ओके। ओके।
तो मैं उसके बाद कोचिंग इंस्टीट्यूट, ऐसा नहीं कि मैं फिजिक्स में फेल हुआ, मैं कोचिंग इंस्टीट्यूट के भी पेपरों वेपरों में फेल हो रहा था, नंबर नहीं आ रहे थे।
हम्म हम्म हम्म। ओके। ओके।
बट मेरे को उस चीज़ से एक्सेप्टेंस हो गई कि हाँ यार ठीक है, तुम्हें एक चीज़ नहीं आ रही तो एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है यहाँ पे इस बार अच्छे नंबर नहीं आए, फिर ट्राई करेंगे।
हम्म। ओके।
तो उस इंसिडेंट को मैं लाइफ चेंजिंग इंसिडेंट मानता हूँ अपना, क्योंकि अगर मैं फिजिक्स में कभी स्कूल में फेल नहीं होता, और जैसे जब मैम बुलाती हैं तो सब बच्चों का नाम पढ़ती हैं, अच्छा हाँ सृजन आपके तीन नंबर आए हैं ट्वेंटी फाइव में से आप फेल हो गए, वो जो मेमोरी होती है ना, वो मेमोरी मेरे को हमेशा लाइफ टाइम याद रहेगी।
हम्म।
तो वो उस टाइम पे बहुत चुभी कि ऐसा मैम ने बेइज्जती कर दी, बट फिर मेरे को याद रहा।
ओके, बिल्कुल। ऑफ कोर्स।
तो जब मैंने बीटेक वगैरह करने का डिसाइड करा तो मैं इंजीनियरिंग जा रहा था, बट मैं ओपन माइंड के साथ गया था कि यार बीटेक में सबसे ज़्यादा अगर एक्सपेरिमेंट करना है तो मेरे को करना है, सबसे ज़्यादा मेरे को चीज़ें ट्राई करनी है।
हम्म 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 हम्म,
फेल होंगे तो होंगे, क्योंकि अभी फेलियर से दोस्ती हो गई है।
Okay. Okay.
और बिल्कुल जो चीज़ मन में आए ऐसा ना रहे, रिग्रेट ना रहे।
हम्म हम्म।
जैसे लोग बोलते हैं ना कि यार काश मैं कॉलेज टाइम में वापस चला जाऊँ, तो <laughs> वैसा वाला रिग्रेट नहीं रहना चाहिए।
राइट।
और दूसरी मेरे अंदर चुल थी कि मैं क्लास में सबसे शाय और सबसे चुप बच्चा था, इंट्रोवर्टेड।
ओके। अच्छा। ओके।
मतलब आप ये लगाओ कि मैंने कभी भी स्कूल में किसी लड़की से बात नहीं करी होगी जाके, इतना शायद मैं हाई हेलो से दूर से ही रखता था।
हम्म। ओह।
तो मैंने सोच लिया कि कॉलेज में किसी को पॉपुलर बनना है तो मुझे बनना है, मतलब सबसे पॉपुलर बच्चा मैं बनूं।
Okay. Okay.
तो वहाँ से जर्नी की स्टार्ट हुई।
Okay.
स्टार्टिंग में मैंने स्ट्रीट सेलिंग वगैरह करी, पार्टीज वगैरह के पासेस बेचे, मेंबरशिप्स के Passes बेचे, फिर Fest की स्पॉन्सरशिप वगैरह रेस करी।
Okay. Okay.
ये करते करते साथ में मैं खेलता भी रहता था दिन में चार से पाँच घंटे डेली, और Gym वगैरह भी शुरू कर दिया।
Okay. Okay.
फिजिकल वर्कआउट मतलब मेरा हमेशा रहा इंटरेस्ट।
Okay.
And then एक दिन करते करते मेरी कॉलेज सीनियर से बात हुई, तो इस चीज़ में मैं अपने आप को बहुत ब्लेस्ड मानता हूँ कि मैंने लाइफ में 99.99% चीज़ें सीनियर्स से ही या आसपास के लोगों से सीखी जिन्होंने मार्गदर्शन वगैरह कर दिया।
हम्म। Okay. ओके।
तो मैं ना थोड़ा इरिटेट हो रहा था कि मेरा बहुत ज़्यादा टाइम कम्यूटिंग में जाता था और मैं खेलना भी शौक था, कॉलेज में भी आपको थोड़ा बहुत तो क्लास लगानी पड़ती और बाकी सारी चीज़ें, तो टाइम नहीं मिलता था उतना।
हम्म। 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 ओके।
तो जो मैं साथ में जो सारी साइड हसल्स कर रहा था इसमें भी चार पाँच घंटे जाते थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैंने एक सीनियर से ऐसे एक दिन बात कर रहा था, ट्वेंटी ट्वेल्व की बात है, ट्वेंटी इलेवन की, सॉरी ट्वेंटी इलेवन एंड की बात है शायद, कि ट्वेल्व की स्टार्टिंग की।
ओके। ओके। हम्म।
तो मैंने उन्हें अपनी प्रॉब्लम बताई, तो उन्होंने बोला कि तू एक वेबसाइट बना लेना, मतलब तू जो भी चीज़ें करता है एक वेबसाइट बना के उस पर डाल दे, अगर तू स्पॉन्सरशिप रेज करता है, अगर तू पार्टीज वगैरह के पासेस बेचता है।
ओके। हाँ हाँ। ओके। हाँ हाँ। हम्म।
मैंने बोला ये अच्छा आइडिया। तो उन्होंने समझाया वेबसाइट कैसे काम करती है।
हम्म।
और उस टाइम वेबसाइट बनवाने के लिए मतलब पहले मैंने डोमेन नेम वगैरह लिया, सारी चीज़ें करी।
ओके।
तो उस टाइम वेबसाइट बनवाने के लिए ना डेढ़ दो लाख रुपए लगते थे अच्छी अगर आप कहीं से बनवाओ, क्योंकि बनाने वाले थे ही नहीं और कॉस्टली था और यूट्यूब पे वीडियोस नहीं थी उतनी।
हाँ कॉस्टली था। हाँ कॉस्टली था उस टाइम मार्केट। बहुत कॉस्टली था। <laughs> नहीं थी। सही बात है।
तो मैंने एक कोर्स ज्वाइन करा वेबसाइट बिल्डिंग का और मैंने वहाँ से वेबसाइट वगैरह बना ली।
Okay.
तो वेबसाइट बनाई तो फिर मेरे को समझ आया कि वेबसाइट पे ट्रैफिक भी लाना होता है।
ओके.
तो उस टाइम पे फिर मेरे को समझ आया कि एक एसईओ करके चीज़ होती है, तो मैंने एसईओ का कोर्स करा।
ओके.
ऐसे मेरी डिजिटल मार्केटिंग की जर्नी स्टार्ट हो गई।
ओके.
तो वहाँ से ट्वेंटी ट्वेल्व की बात है ये।
ओके. हम्म।
तो ये सारी जब चीज़ें स्टार्ट करी तो एक बेनिफिट ये था कि कॉलेज में प्रोजेक्ट में दिखा देंगे कि आपने वेबसाइट बनाई, आपने एसईओ वगैरह करा।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। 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 हम्म।
और मैं साथ में थोड़ी बहुत कोडिंग भी सीख रहा था जो मेरे को समझ आ गई थी कि नहीं आ रही पहले।
<laughs>
तो <laughs> मैंने कहा ठीक है कोडिंग छोड़ते हैं, डिजिटल मार्केटिंग पे ज़्यादा फोकस करते हैं, ये इंटरेस्टिंग लग रहा है। और कहीं ना कहीं ना मैं वो प्रॉब्लम देख पा रहा था कि जैसे मुझे प्रॉब्लम आ रही है अपने सर्विसेज के बारे में बताने में, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही होगी पर उन्हें पता नहीं है अभी शायद कि वेबसाइट बन सकती है, तो इसमें अच्छा फ्यूचर हो सकता है।
यस। हाँ। ओके। ओके।
तो वहाँ से मैंने ये कोर्सेज वगैरह करने स्टार्ट करे।
ओके।
थोड़ा मेरे पेरेंट्स को बीच में चिंता भी हुई कि यार बच्चा इतने सारे कोर्सेज के लिए पैसा तो खर्च कर रहा है, तो कहीं ऐसा तो नहीं किसी ने बहका दिया हो कि ये भी कर ले वो भी कर ले, पैसा इंटरेस्ट है।
हम्म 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 हम्म। <laughs> हाँ सही बात है, सही बात है। हम्म।
तो मतलब मैंने मोटा मोटा तीन लाख ओ तीन साल में डेढ़ लाख रुपए खर्च कर दिए थे ऐसे अपने पेरेंट्स के इन चीज़ों में, थोड़े बहुत अपने मामा वगैरह से लेके थोड़े जो इंटर्नशिप्स वगैरह से मिलते थे।
ओके। ओके। <laughs> हाँ हाँ समझ गया।
और उस टाइम अब बीटेक के साथ अगर आप ऐसा खर्चा कर रहे हो कि मोटा मोटा चार पाँच हज़ार रुपये आपके महीने इन चीज़ों में जा रहे हैं, तो ट्वेंटी ट्वेल्व वाले टाइम में, मतलब आज से आठ साल पहले नौ साल पहले तो और ज़्यादा वो था थोड़ा सा माइंडसेट कि सिर्फ बीटेक करके बीटेक की पढ़ाई करो, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा करिकुलर कर लो, बट मेनली एकेडमिक होना चाहिए।
हम्म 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 हम्म। बस बस बिल्कुल। ओके। ओके।
तो वहाँ पे उस चीज़ में मैं थोड़ा खुश था कि मेरे पेरेंट्स सपोर्टिव थे। तो जब मेरा ऐसा हुआ कि अप्रैल ट्वेंटी फिफ्टीन मेरे को ढाई तीन साल तीन साल हो गए थे, मैंने एक भी रुपया नहीं कमाया था ऑनलाइन, और मेरी प्लेसमेंट्स भी लग गई थी, मतलब एक्सेंचर, इन्फोसिस, फ्लिपकार्ट वगैरह में जॉब भी लग गई थी।
हम्म। ठीक है। ओके।
और फिर अप्रैल ट्वेंटी फिफ्टीन में मैंने पहला रुपया कमाया, तो मुझे स्कोप दिखा कि हाँ यार तीन साल बाद कमाया तो पॉसिबल तो है।
ओके।
बैंक अकाउंट में मैंने किंडल बुक लिखी थी तो अमेज़न से चेक आया था, तो मैं बड़ा खुश हुआ था कि चेक आया और ऐसे बैंक में पैसे आए हैं, तीन हज़ार रुपये आए थे तब।
ओके। ओके। अच्छा। ओके। ओके।
तो मैंने डिसाइड करा कि जून में पेपर ख़त्म हो रहे थे कॉलेज के और जुलाई से इसी को डिजिटल मार्केटिंग को फुल टाइम करते हैं।
हाँ ठीक है।
तो वहाँ से डिजिटल मार्केटिंग की जर्नी स्टार्ट करी मैंने और मेरे कॉलेज फ्रेंड है निष्कर्ष, हम दोनों ने स्टार्ट करा और साथ में दो जन और मिले थे जिनके साथ ऑनलाइन में कनेक्ट हुआ था और उन्होंने ही ये किंडल बुक्स का भी बताया था।
ओके। ठीक है। हम्म हम्म। ओके।
तो वहाँ से वो जर्नी स्टार्ट करी। तो पहले एक साल डेढ़ साल बिजनेस होना शुरू हुआ, बट प्रॉफिट वगैरह नहीं हो रहा था।
हम्म हम्म हम्म।
और हमारा माइंडसेट था कि बहुत सारी सर्विसेज ट्राई करते हैं, जो सर्विस चलेगी उसी को आगे बिल्ड करते जाएंगे, जो सर्विस नहीं चलेगी उसको साइड कर देंगे।
ओके। ओके। हम्म हम्म। ओके समझ गया। हम्म। ओके ठीक है।
तो डेढ़ साल में हमने बहुत सारी चीज़ें ट्राई करी, किंडल बुक्स ट्राई करी, वेबसाइट डेवलपमेंट स्टार्ट करी, ऐप डेवलपमेंट स्टार्ट करी, एसईओ वगैरह ट्राई करा सर्विस, और graphic designing, animated explainer videos.
ओके। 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 okay. Okay.
But एक डेढ़ साल में सिर्फ एक दो चीज़ें चली जो अच्छी चली, मतलब उनसे समझ आ गया, और गलतियां ऑफ कोर्स बहुत सारी रास्ते में करी।
ठीक है। हम्म हम्म। Of course.
और उस, हाँ, तो उसके बाद ये चीज़ हुई कि मेरे को और मेरे फ्रेंड्स को समझ आया कि मैं और निष्कर्ष एक डायरेक्शन में जाना चाहते हैं और वो अलग डायरेक्शन में जाना चाहते हैं। तो हमने एनिमेटेड वीडियोस की सर्विस के साथ, और हमने उस टाइम प्रोडक्ट लॉन्चेस स्टार्ट कर दिए थे।
ओके।
तो उस टाइम मैं दो तीन प्रोडक्ट लॉन्चेस भी कर चुका था इन्फॉर्मेशन के, और एक सास प्रोडक्ट लॉन्च भी कर चुका था।
ओके। हम्म हम्म
तो हम लोगों ने डिसाइड करा कि चलो हम लोग, मतलब मैं और निष्कर्ष एनिमेटेड वीडियोस और प्रोडक्ट लॉन्चेस पे फोकस करते हैं, हमारा जो दोस्त है वो ये किंडल वगैरह करते रहेंगे, जो अभी भी वो आज कर रहे हैं अच्छे लेवल पे।
हम्म। ओके। ओके। अच्छा।
तो अभी ये स्टार्ट करा, जब प्रोडक्ट लॉन्चेस वगैरह सारी चीज़ें हुई, कुछ हमने बिजनेस लोन लिए थे क्योंकि पैसा ख़त्म हो गया था और सेविंग उतनी थी नहीं, तो वो लोन वगैरह क्लियर करे।
ओके। ठीक है।
उसके बाद डिसाइड करा कि थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन करते हैं, तो वहाँ से ई कॉम स्टार्ट किया 2017 अप्रैल में।
हम्म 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 हम्म
और 2016 से सोचा हुआ था ई कॉम शुरू करना है, पर छः महीने ना कि लोग क्या बोल रहे हैं समझ नहीं आ रहा, करें ना करें, वो जो डाउट वाला टाइम होता है, तो छः महीने सिर्फ वो डाउट और लोगों की सुन के जिनको खुद नहीं पता था कि ई कॉम क्या होता है, पर जैसे आपको कोई बोल देता है अरे पागल है क्या ये थोड़ा करता है, तो आप आसपास के लोगों की सुन लेते हो कभी कभी।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल होता है।
तो वही वाला फेज था, मैंने आसपास के लोगों की सुनी और हमने स्टार्ट नहीं करा, छः महीने let start करा, ई कॉम अच्छा चल गया।
सही है। ओके।
एंड 2017 के अगस्त में मुझे बिटकॉइन के बारे में पता चला, मैंने इन्वेस्ट नहीं किया।
ओके। ओके।
2017 के नवंबर एंड में मैंने इन्वेस्ट करना स्टार्ट करा, तो वहाँ से वो वाला पार्ट भी स्टार्ट हो गया।
ओके।
Then e com वगैरह अच्छा चला, हमने प्रोडक्ट लॉन्चेस भी करे धीरे धीरे, फिर और ट्रेनिंग प्रोग्राम्स बनाए।
ठीक है। ओके।
वहाँ से फिर हम लोग आगे ये तीन साल से अभी तक सेम ही चीज़ कर रहे हैं, चार साल से।
Okay.
E commerce training programmes और अभी एनिमेटेड वीडियोस भी हम करते हैं, बट काफ़ी कम लेवल पे करते हैं, बट उस चीज़ को भी मेंटेन करा हुआ है।
ओके।
एंड उसके अलावा जो इन्वेस्टिंग जर्नी है वो भी है ही। एंड लास्ट ईयर जैसे मतलब कोविड वगैरह हुआ था, तो हमारी जो ई कॉमर्स की वेंडर की फैक्ट्री है वो वुहान में ही है, जहाँ से कोविड शुरू हुआ था।
हम्म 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 हम्म, अच्छा। <laughs> ओके।
तो <laughs> हमारा काफ़ी दिक्कत वगैरह आई थी, बट लर्निंग एक्सपीरियंस था, अच्छा एक्सपीरियंस था। लॉस वगैरह भी हुआ, फिर से लोन लिया, तो ओवरऑल जर्नी मतलब जैसे हम देखते ही हैं इंस्टाग्राम पे वो पोस्ट आती है कि लोग सोचते हैं यूं जाएगी, बट ऐसे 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 जाती है।
हम्म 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 ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स हम्म
तो वैसे वाली जर्नी गई और मज़ा आता है। और जैसे मैंने आपको बोला कि मेरे को प्रॉब्लम सॉल्व करने में मज़ा आता है, तो मैं हमेशा खाली ये चीज़ सोचता हूँ कि ऐसी क्या प्रॉब्लम है जो लाखों लोगों को हुई और मुझे भी है, क्योंकि अगर मैं खुद के लिए वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ तो मैं एक लाख लोगों के लिए और वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ।
ओके okay हम्म of course of course of course
तो मेरा हमेशा से हर चीज़ को वही लेके रहता है माइंडसेट। एंड अगर मुझे लगता है कि वो सॉल्व करने के बाद मेरा सॉल्यूशन एग्जिस्टिंग सॉल्यूशन से बेटर नहीं है, तो मैं उस problem को छोड़ देता हूँ।
okay okay
मतलब मैं कहता हूँ कि बाद में छः महीने बाद देखेंगे, अभी के लिए कुछ और पकड़ते हैं।
okay ठीक है, ओके, काफी अच्छा रहा।
हाँ जी।
मतलब जैसे आपने पहले एक वेबसाइट डेवलप करने से स्टार्ट किया, then SEO भी सीखा, फिर जितने भी मॉड्यूल्स मतलब डिजिटल मार्केटिंग के अंदर आते थे आप उसके अंदर इन डेप्थ घुसते गए, फिर सभी चीजों को आपके फ्रेंड के साथ मिलकर ट्राई किया आपने, then उसमें से डिसाइड किया कि भाई क्या अच्छा वर्क कर रहा है, किसमें पोटेंशियल है, कौन सा ज्यादा चल रहा है, फिर उन्हीं चीजों को पिक करके आपने सब चीजों को कंटिन्यू रखा। और जो मार्केट में ट्रेंड आता गया, जैसे क्रिप्टो का आया तो आपने क्रिप्टो पिक किया, then उसको भी ट्राई किया, काफी अच्छा रहा। और मेन बात आपने ये बताई कि सबको ये प्रॉब्लम आती है, तो सृजन भाई मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि जैसे अगर आपने ये सब आपका पाथ सिलेक्ट किया, ठीक है, तो अभी आपने बहुत सारी मिस्टेक्स भी की होगी, तो अगर कोई एक बिगिनर अभी डिजिटल मार्केटिंग में अपना करियर बनाना चाहता है तो आप उसको क्या सजेस्ट करोगे, कैसे वो सीखे और कैसे वो उसमें आगे पाथ अपना करियर बनाए, क्या पाथ उसे फॉलो करना चाहिए?
अच्छा, डिपेंड करता है, अगर स्टूडेंट है तो तो आपके पास बेस्ट अपॉर्चुनिटी, आप इंटर्नशिप कर सकते हो।
ओके।
मतलब एज अ स्टूडेंट आपका एक सीवी में भी ऐड होने के लिए हो जाता है, आपको रियल लाइफ एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा और आप किसी और की कंपनी में किसी और के एक्सपेंस पे फ्री में सीख रहे हो, इसे ऐसे सोचो तो।
ओके। हम्म बिल्कुल।
और उसके आपको अगर पैसे भी मिल रहे हैं तो वेल एंड गुड है। मतलब आज के टाइम में ना लोगों ने इसे बहुत ज़्यादा हाइप कर दिया है कि आपको पेड इंटर्नशिप्स ही करनी होती हैं, बट मैं अगर आपको बताऊं शाहबाज भाई, मैंने शायद तीन साल में एक या दो पेड इंटर्नशिप्स करी होंगी, That's it.
सही बात है। <laughs> बिल्कुल। सही है। ओके।
क्योंकि लोग ना कंफ्यूज कर देते हैं कि क्या चाहिए उन्हें। मतलब मैं हमेशा से लोगों से पूछता हूँ, आप डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हो तो आपको क्या चाहिए?
हम्म। ओके।
आपको क्या जो इंटर्नशिप्स वगैरह आप शुरू करना चाहते हो, आपको उसमें पैसा कमाना है या आपको कुछ और चाहिए?
हम्म। ओके।
मैक्सिमम लोग बोलते हैं मेरे को पैसा कमाना है।
ओके।
कभी ना कोई इंसान ये नहीं सोचता कुछ और में क्या आ सकता है। जैसे मैं आपको बता रहा था कि मेरे को 99.99% चीज़ें लोगों ने ही बताई हैं, तो उसका रीज़न है एक कि मैंने ना हमेशा पैसे पे कम फोकस करा और मैंने ये चीज़ देखी कि मैं लोग कैसे कमा सकता हूँ।
ओके। ओके। हम्म।
तो वहाँ पे जैसे मैं कहीं इंटर्नशिप करने आता था ना, तो हर बच्चा बोलता था कि यार पैसा वैसा चाहिए, सारी चीज़ें हैं।
ओके। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म,
मैं कभी पैसे के लिए नहीं बात करता था। जो इंटर्नशिप में जैसे मान लो जो डायरेक्ट फाउंडर है या सीईओ है, जो भी अच्छी पोस्ट पर है, मैं उससे बोलता था आप मुझे हफ्ते में बस एक घंटा दे दिया करो, मेरे को एक घंटे में मेरे डाउट्स आप क्लियर कर दिया करो, वो पैसे वैसे का कुछ नहीं है, मैं फ्री में काम करूंगा।
ओके। हम्म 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 हम्म। ओके। ओके।
बट वहां से ना मेरे बहुत सारे अच्छे कनेक्शंस बन गए, क्योंकि अब आप अगर एक अच्छी पोस्ट पे कोई इंसान है, उससे हर इंसान सिर्फ पैसा ही मांगता है तो उसको आदत हो जाती है।
क्या? अच्छा। हम्म,
बट कोई बंदा आके बोले ना कि मुझे हफ्ते में बस एक घंटा दे दो, मैं अपने डाउट्स पहले से लिख कर लाऊंगा, आप मुझे समझा दो और फिर मैं अगले हफ्ते दोबारा काम कर लूंगा।
सही बात है। हम्म हम्म हम्म। ओके।
तो ये मेरे लिए चीज़ बहुत अच्छी काम करी, क्योंकि मैंने इससे बहुत अच्छा नेटवर्क क्रिएट करा।
ओके।
और शायद मैंने, हाँ, उस टाइम पे अगर मैं इंटर्नशिप वगैरह से पैसा भी कमाता तो शायद दो तीन लाख रुपए उस टाइम कमा भी लेता।
हम्म।
बट I still फील कि मेरे को जितना उस नेटवर्क ने हेल्प करा लाइफ में ग्रो करने में और आगे इंट्रोडक्शंस या रेफरेंस वगैरह देने में, वो कोई वो पैसा नहीं कर सकता था।
सही है। हम्म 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 हम्म।
तो आज भी मैं काफ़ी बार लोगों को बोलता हूँ तो लोग सरप्राइज हो जाते हैं।
ओके।
जैसे मैं बोलता हूँ कि अगर कोई मेरे को बहुत बड़ा बंदा आके बोले जो मुझसे तीन चार लेवल जैसे मैं ऊपर मानता हूँ कि मेरे साथ आके छः महीने फ्री में काम कर, हो सकता है अगर अच्छी अपॉर्चुनिटी हो तो मैं कर लूँ, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आती ना।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
जैसे अगर आपको कोई मल्टी मिलियनर या बिलियनर आके बोले भाई मेरे साथ काम कर प्रोजेक्ट में, तो जो बंदा स्टार्ट कर रहा है उसको मैं वही सजेस्ट करूंगा, मतलब कमिंग बैक जैसे मैंने कॉलेज स्टूडेंट वाली चीज़ पे बोला कि सिर्फ पैसे का मत सोचो।
सही है। हम्म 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 हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म। ओके।
अगर आपको बहुत ही अर्जेंट नीड है पैसे की, आपकी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए आपको नीड है, तो डेफिनेटली आप पैसे का सोचो।
हम्म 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 हम्म। ओके।
बट अगर आप बिना पैसे के भी कंफर्टेबली जी रहे हो, फोकस करो कि पैसे के अलावा आप उस चीज से कैसे वैल्यू निकाल सकते हो।
हम्म। ओके। ओके। ओके।
तो डिजिटल मार्केटिंग में इवेंचुअली आपको नेटवर्क ही काम आएगा, जहाँ पे भी आपके आसपास के लोग हैं वही हेल्प कर पाएंगे ज़्यादा।
ओके। ओके। अच्छा। ओके।
जैसे अब आप मान लो फेसबुक एड्स चला रहे हो, मैं फेसबुक एड्स चला रहा हूँ, आप चला रहे हो ई कॉम स्टोर की, मैं चला रहा हूँ मान लो फिजिकल किसी उसकी सेम लोकल बिजनेस की चला रहा हूँ।
जी हाँ। ठीक है। लोकल बिजनेस की। हम्म हम्म।
अब आपकी एड जो आप चला रहे हो उसमें आपको अच्छा एक्सपीरियंस हो गया, मेरे को अच्छा एक्सपीरियंस हो गया, बट क्योंकि हमारा एक कनेक्शन बन चुका, हम जब भी बात करते हैं तो मेरे को आपकी इनसाइट्स से सीखने को मिलता है, और मैं अपनी इनसाइट शेयर करता हूँ तो उसमें आपको भी कुछ मिलता होगा।
हम्म। बिल्कुल। हाँ, ऑफ कोर्स। बिल्कुल। अब बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये वाला जो होता है ना नेटवर्क, ये बहुत हेल्प करता है आपको ग्रो करने में, क्योंकि अगर आप अकेले ही काम कर रहे हो तो कभी आपको पता नहीं ना किसी और का पर्सपेक्टिव कैसे हेल्प कर पाएगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म या सही है। सही बात है। सही बात है, बिल्कुल एग्री करता हूँ।
तो इस चीज़ में तो मैं स्टूडेंट्स को हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ कि अगर अर्जेंट नहीं है तो पैसा छोड़ दो, मिल रहा है तो अच्छी बात है, बट ये सोचो कि इसकी जगह मैं और वैल्यू कैसे ले सकता हूँ।
<laughs> ओके। हम्म हम्म
अगर आप इसको एज अ जॉब करना चाहते हो या फुल टाइम बिजनेस करना चाहते हो, उस केस में आपके पास पहले I would suggest कि कुछ और भी चीज़ होनी चाहिए।
हम्म। ओके।
अनटिल अनलेस आपके पास एक साल का पूरा खर्चा सेट नहीं है। जैसे काफ़ी लोग जॉब के बाद ब्रेक लेते हैं तीन महीने छः महीने का, बोलते हैं मैं अब ट्राई करूंगा ऐसे, मेरे पास सेविंग्स भी हैं, तो आप उसे ट्राई कर सकते हो।
हम्म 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 हम्म। ओके। हाँ।
और उसमें आपको एक चीज़ पकड़नी पड़ेगी, जैसे आप एड्स के साथ स्टार्ट कर सकते हो, आप सोशल मीडिया के साथ स्टार्ट कर सकते हो, किसी Product के साथ स्टार्ट कर सकते हो।
ओके. Of course. Okay. Okay.
तो बेस्ट चीज़ है, जिस भी चीज़ को ट्राई करना चाहते हो उसमें एक मेंटोर को ढूंढो जो उस लेवल पे पहुंच चुका है जहाँ पहुंचना चाहते हो, और जिससे आपको वाइब्स बहुत अच्छी आती हैं, पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, और जिसकी लाइफ को देख के आपको अच्छा लगता है कि हाँ यार मेरे को भी ऐसा चाहिए,
हम्म हम्म। ओके। ओके। ठीक है। हम्म हम्म हम्म। ओके। ओके। समझ गया।
उस इंसान से सीखो, क्योंकि वही आपको बेस्ट सिखा पाएगा। और वहां से फिर आप नेक्स्ट चीज़ पे मूव कर सकते हो।
ओके।
और कोई बड़ी बात नहीं है कि आपको ऐसे पाँच छः बार करना पड़े। जैसे हम लोगों ने दस से बारह सर्विसेज ट्राई करी, जिसमें से हमारी दो सर्विसेज अच्छी चली, बट अब क्या होता है कि मैक्सिमम लोग एक ही चीज़ ट्राई करके रुक जाते हैं।
हम्म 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 हम्म, ठीक है।
जैसे एसईओ ट्राई करा, आगे कुछ नहीं करा क्योंकि एसईओ काम नहीं करा।
सही बात है। हाँ।
तो अगर आप डिजिटल मार्केटिंग में आ रहे हो तो आपको ओपन माइंड रखना पड़ेगा कि यार मल्टीपल चीज़ें ट्राई करनी है।
Of course. Of course.
हो सकता है आज एसईओ मेरे लिए काम नहीं करा, बट मैंने कुछ तो सीखा जो शायद कल को काम आ जाए।
हम्म। सही बात है। फ्यूचर में काम आएगा। ऑफ कोर्स आता ही है।
एग्जैक्टली।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल एग्री। सही बात है।
तो ये इतनी नई फील्ड है ना भाई कि अ, लोगों को पता ही नहीं है अभी इसका, और लोग डॉट्स कनेक्ट नहीं कर पाते कि यार एसईओ कैसे काम आ सकता है फ्यूचर में, जो मैंने वहां से सीखा वो कैसे काम आ सकता है।
सही बात है। सही बात है। आज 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 आपका ही मैं कहूँ कि जो आपने वो वर्डप्रेस सीखा था उस टाइम पे कोर्स करके, तो वही आज आपने ई कॉम का बिजनेस खड़ा किया तो आपको पता चल गया कि भाई स्टोर मैं खुद ही बना सकता हूँ। तो ये ये स्किल तब की अभी काम आ गई।
एग्जैक्टली।
आपने उसका एसईओ भी सीख लिया था तो वो स्किल भले तब आपने 2012 में सीखी थी, वो आज भी आपको काम आ रही होगी।
हाँ,
तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं हाँ वही तो, ये डॉट्स कनेक्ट हो गए ना।
मैं आज भी लैंडिंग पेजेस बना लेता हूँ। <laughs>
अब अब यूजर कहीं पे कुछ भी करता है, कुछ भी एक्टिविटी करता है, तो कल को टीम भी बनाएगा तो उसे बेसिक नॉलेज तो होगा एटलीस्ट कि भाई एसईओ का बंदा रखा है तो उसको एसईओ तो आता है कि भाई उसे चीट नहीं कर पाएगा।
राइट राइट।
ऑफ कोर्स ये चीज भी है।
ओके ओके, तो सृजन भाई मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि जैसा आपने मुझे अभी थोड़ी देर पहले बताया कि आपके फ्रेंड्स, आपकी फैमिली के अंदर सब अच्छी हाई पोस्ट के ऊपर है, गवर्नमेंट में है, सब मास्टर्स किए हुए हैं, तो आपको किसी ने ऐसा कहा नहीं कि तू क्यों इधर जा रहा है भाई, तू क्यों <laughs> मतलब तू भी मतलब Government Job कर या ऐसा वैसा, क्योंकि हमारे यहाँ ट्रेंड था उस टाइम पे 2012 पे कि हमारी एजुकेशन के टाइम पे भी सबको यही था कि गवर्नमेंट, आज भी हमको बोलते हैं गवर्नमेंट की प्रिपरेशन करो।
हाँ जी।
तो उस टाइम आपके घर में तो सब गवर्नमेंट वाले थे, तो फिर आपको कन्विंस नहीं किया किसी ने, बोला नहीं कि भाई तुम ये इस फील्ड में मत जाओ? तब तो बूम भी नहीं था, डिजिटल मार्केटिंग का वर्ड भी नहीं था उस टाइम पे, तो लोगों को पता ही नहीं था कि आप पोटेंशियल है इसके अंदर, तो कैसे कन्विंस किया या कहा ही नहीं किसी ने?
भाई मैंने ऐसा नहीं, मतलब कहानी सबने बोला, सबने मना भी करा।
हाँ।
मेरे पेरेंट्स ने बोला कि चल तू, हम नहीं बोलते कि तू गवर्नमेंट कर अगर तेरा मन नहीं है तो प्राइवेट जॉब कर ले, दो साल जॉब कर ले, फिर बिजनेस स्टार्ट कर लियो, मतलब जॉब का एक्सपीरियंस ले ले।
ओके। ठीक है। ओके।
और मेरे को सब लोगों ने बोला कि कोई फ़ायदा नहीं है बिजनेस का, क्योंकि एक ना उस टाइम पे, अभी तो जैसे लोगों को अवेयरनेस हो गई, बट उससे पहले जो हम देखते थे बिजनेस वगैरह का, वो मूवीज में देखते थे।
हम्म। हम्म।
मूवीज में हमेशा दिखाते थे कि एक सेठ है जो फैक्ट्री के मजदूरों पे अत्याचार कर रहा है, उनसे पैसा निकालता है, मजदूर बेचारा भूखा मर रहा है।
हम्म। <laughs> सही है।
तो एक जो नॉर्मल मेरी फैमिली की ओवरऑल परसेप्शन थी ना, वो थोड़ी सी नेगेटिव भी थी, या जैसे मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं बिजनेसमैन, वो ब्लैक से वाइट कर रहे हैं, वाइट से Black, तो वैसे वाला था।
राइट. Yes. Yes yes.
उनको डर भी था कि और कोई था भी नहीं करने वाला, तो उन्हें था कि लड़का भटक ना जाए और ऐसा ना हो जाए, तो सबने बोला।
Okay. Okay.
और उस टाइम पे भाई, अब देखो मैं ना बहुत ही ब्लंट आदमी हूँ, मतलब मैं डायरेक्टली सीधा बोलता हूँ, मैं बहुत ही सेल्फिश हूँ इन चीज़ों में जो मेरे खुद के लिए होती है।
अच्छा।
और मैं अगर मैं सामना दंडवत सारी चीज़ें लगाता हूँ, अगर कोई इंसान मेरी डायरेक्ट बात नहीं मान रहा तो अगर मुझे झूठ बोलना पड़ेगा अपना काम निकालने के लिए शॉर्ट टर्म में, मैं करूंगा।
ओके। हाँ हाँ हाँ।
फॉर एग्जाम्पल, मैंने अपने पेरेंट्स को बहुत टाइम तक झूठ बोला
ओके। ओके। हाँ।
कि अभी जाऊंगा अभी जाऊंगा जॉब के लिए, जब मेरा इन्फोसिस से लेटर आएगा, और आ गया था, मैंने बताया नहीं।
ओके। हम्म। ओके। अच्छा।
तो मैंने <laughs> मैंने बहुत टाइम तक उन्हें ऐसे टाला क्योंकि मैं उस चीज़ में कन्विंस था कि ऐसा हो सकता है।
ओके। ओके। ओके।
Then फ्लिपकार्ट का तो मैंने बताया नहीं था कि जॉब लगी है, क्योंकि नॉर्मल जॉब लगती है बीस हज़ार रुपये की, और अ, मेरी उस टाइम लगी थी फ्लिपकार्ट में फोर्टी फाइव की, वो भी बिना इंटरव्यू के।
ओके। हाँ। ओ।
मतलब उनको मेरा ओवरऑल रेफरेंस मिला था कहीं से, जिस किसी बंदे से मैंने कभी डिजिटल मार्केटिंग में साथ में काम करा था एज एन इंटर्न जिसके साथ, उसने मेरा रेफरेंस दे रखा था।
ओके। अच्छा। ओके। बोलिए।
तो <laughs> हाँ, तो वहाँ से थोड़ा पेरेंट्स का था और सारे लोग बोलते थे।
ग्रेट।
तो बीच में ऐसा भी टाइम आया कि मम्मी पापा को पता चल गया कि मैं तो गया ही नहीं जॉब के लिए, झूठ वगैरह बोला था काफ़ी, तो नाराज़ हो गए।
हम्म। ओके।
उसके बाद अ, मेरे को बोलते थे कि दिल्ली में कोई ढूंढ ले, तो मैं ऐसा मस्त फॉर्मल पहन के निकलता था, बैग में टी शर्ट जीन्स रखता था, मेट्रो पे जाके चेंज करता था, फिर अपने ही ऑफिस जाता था, काम करता था, शाम को वापस फॉर्मल में आता था, बोलता था कि यहाँ पे एक कंपनी में ये अच्छा नहीं लगा, वो अच्छा नहीं लगा।
ओके। ठीक है। ओके। हाँ हाँ। ओके।
तो मैंने ऐसे भी तीन महीने झूठ बोल के निकाले।
ओके।
फिर फाइनली मेरे घर वाले थक गए, हार गए। उन्होंने बोला कि तुझे जो करना है कर,
ओके, कर ले जो करना है। <laughs>
क्योंकि उन्हें भी लग गया था कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, तो वो बेवकूफ़ तो होते नहीं पेरेंट्स हमारे, देख लेते हैं।
ओके। हाँ सही बात है।
तो उन्होंने बोला कि देख तेरी मर्जी है, तेरी लाइफ है। और मैंने बोला ठीक है। और उसके कुछ महीने बाद ही लाइक प्रॉफिट वगैरह हुआ, स्टार्ट हुआ, अर्निंग स्टार्ट हुई। तो वहाँ से थोड़ा घर वाले ठीक हो गए।
ओके।
उससे पहले मैंने दो या तीन बिजनेस लोन भी लिए थे, मैंने कभी बताया नहीं था उनको, क्योंकि मेरे को था कि ऐसा लगेगा कि पता नहीं क्या ही, अब एक बहुत बड़ी चीज़ मानी जाती थी कि लोन ले लिया तो बहुत ही आप कितने गहरे संकट में आ गए।
हम्म। ओके। ऑफ कोर्स। बिल्कुल। हाँ कि लोन लेना पड़ गया।
तो हाँ, तो बोला सब लोगों ने, बट अभी भी ऐसा है कि जैसे मेरे लाइफ का ना ये आ, मैं इसे ब्लेस्ड कर्स मानता हूँ कि मेरी लाइफ का ये एक ऐसा कर्स है कि मैं जिस चीज़ के बारे में लोगों को बोलता हूँ ना कि ये चीज़ चलेगी, वो तब नहीं चलती, <laughs> वो उससे कुछ टाइम बाद चलती है।
<laughs> ओके। हम्म हम्म। Okay okay.
तो स्टार्टिंग में सारे लोग मुझे अपोज कर रहे होते हैं, बट बाद में सारे लोग आके मुझसे पूछते हैं कि बता कैसे करें।
हम्म,
जैसे जब हम किंडल बुक्स कर रहे थे तो किंडल बुक्स का ना उतना ट्रेंड नहीं था, बट मुझे पोटेंशियल दिखा था कि यार आगे चल के ये चीज़ चल सकती है और अभी भी चल सकती है।
सही बात है। हम्म हम्म। ओके।
तो 2011 से 2015 में किंडल बुक्स उतनी नहीं चली जितनी लास्ट दो तीन साल में चली हैं, स्पेशली लॉकडाउन के बाद।
ओके। ऑफ कोर्स, बिल्कुल सब घर पे पढ़ते थे।
एंड हाँ हाँ एग्जैक्टली।
<laughs>
एंड सिमिलरली बाकी सारी चीज़ों का, जैसे एनिमेटेड वीडियोस का पहले उतना वो नहीं था, धीरे धीरे ट्रेंड बढ़ा एनिमेटेड वीडियोस का।
ओके।
सिमिलरली ई कॉमर्स का स्टार्टिंग में इंडिया में भी या यूएस में भी प्रिंट ऑन डिमांड जो हम करते हैं उसका ट्रेंड आया था, बट लोगों को नहीं दिख रहा था।
हम्म हम्म। ओके।
तो मुझे हमेशा ना एक चीज़ सीखने को मिली कि आप अगर इसी चीज़ में बिलीव करते हो तो उसको कर लो, मतलब फिर वही रिग्रेट नहीं रहना चाहिए कि यार ये ट्राई नहीं करके देखा।
हम्म। Okay. Okay. Okay okay, got it, समझ गया।
हाँ हाँ जी।
ओवर थिंक मत करते रहो इन शॉर्ट, मन में सोचते ही रहोगे बार बार, नहीं तो इम्प्लीमेंट कर लो वो चीज को, जो भी आइडिया मन में आ रहा है उसे।
हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
ओके ओके ओके। नहीं नहीं, सही रहा। तो एक मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जैसे मैंने आपसे बोला भी था कि हम Personal Finance के ऊपर बात करेंगे, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि Personal Finance क्या है सृजन भाई, तो आप क्या कहोगे कि what is personal finance?
भाई Personal Finance एक टूल है जो आपकी लाइफ का पार्ट होना चाहिए।
Okay. ठीक है।
And just like any other tool, ये आपकी लाइफ का पार्ट होना चाहिए, आपकी लाइफ नहीं होना चाहिए।
ओके, आपकी लाइफ का पार्ट होना चाहिए, लाइफ नहीं होना चाहिए।
जैसे
ओके। <laughs>
जैसे ये मेरे पास फ़ोन है तो अब कुछ लोग पूरे दिन फ़ोन में ही लगे रहते हैं, उनका स्क्रीन टाइम बारह घंटे चौदह घंटे, और ऐसा नहीं कि वो बहुत प्रोडक्टिव या बहुत कुछ एफिशिएंट काम कर रहे हैं, बट ब्राउजिंग ने निकाल दिया, यूट्यूब पे वीडियोस देख ली, व्हाट्सएप पे मैसेज फॉरवर्ड कर दिए, उन लोगों के लिए फ़ोन बेकार है।
हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
ओके।
बट जैसे अभी आप फ़ोन से अपनी रिकॉर्डिंग कर रहे हो, आप इसको पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हो, आपके लिए ये फ़ोन अच्छा है, बट इवेंचुअली है तो एक फ़ोन ही, मतलब है तो एक टूल ही।
बिल्कुल। ओके। हाँ, ऑफ कोर्स।
तो ऐसे ही Personal Finance है कि जिन लोगों को अपनी लाइफ थोड़ी सी आगे चल के बेटर करनी है in terms of money and wealth, उनके लिए बहुत अच्छा टूल है।
ठीक है। ओके।
जो लोग इस पर अटेंशन नहीं दे रहे उनके लिए ऐसा नहीं कि लाइफ खराब हो जाएगी, बट हाँ फ़र्क पड़ेगा आने वाले कुछ सालों में जब वो देखेंगे कि पैसे का डिफरेंस कैसा क्रिएट हो रहा है और उनको कॉन्टिन्यूअसली और पैसा कहीं ना कहीं से लाना पड़ेगा, वो जो एक डेफिसिट बनेगा उसको पूरा करने के लिए।
ओके। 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 ठीक है। ठीक है। ठीक है।
तो मेरा ऐसा मानना है कि Personal Finance एक टूल है और मैं कभी भी ना किसी इंसान को ये नहीं बोलता आपको ये करना चाहिए।
क्या? ओके।
मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि अगर आपको किसी ऐसे टूल के लिए किसी इंसान को कन्विंस करना पड़े ना, तो शायद वो आप टूल उसको उतना अच्छे से बता ही नहीं पाए, डेमोन्स्ट्रेट ही नहीं कर पाए।
हम्म। हम्म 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 हम्म। ओके। ओके।
तो अभी भी मैं लोगों को बोलता हूँ कि सबके लिए Personal Finance नहीं है।
ठीक है।
जैसे अब कोई स्कूल में है, कॉलेज में है, अच्छी बात है कि आप ये सारी चीज़ों को कर रहे हो, बट अभी आपका ज़्यादा बड़ा focus according to me should be कि मैं एक हाई पेइंग स्किल कैसे मतलब सीखूं जो मुझे हेल्प करे, रादर देन अभी आपने अपना जस्ट लाइफ का जो काम वाला पार्ट है वो स्टार्ट करा है।
हम्म हम्म हम्म। ओके। ओके। ठीक है।
अगर आप इमीडिएटली पहले दिन से सोचोगे कि मैं जो पैसा कमा रहा हूँ वही इन्वेस्ट कर दूँ स्टॉक्स में या बाकी जगह, जो बहुत सारे आज के यंगस्टर्स सोचते हैं,
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल।
वो चीज़ मैं रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि इनिशियली जो आपका इनिशियली जो आपकी जर्नी होती है वहाँ ना बहुत जल्दी अपना जो भी इनकम है वो मल्टीप्लाई कर सकते हो।
ओके। हम्म हम्म। ओके। ओके।
जैसे मान लो कि आज किसी ने डिजिटल मार्केटिंग में शुरू करा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़, उसने एक दो साल में, तीन साल में अपना अच्छा काम वगैरह करा और अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ वो कॉन्स्टेंटली सीख करके अच्छे स्किल्स ग्रो करे।
ठीक है। हम्म हम्म।
नो वंडर बहुत सारे लोग ट्वेंटी थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड वन लाख भी पहुंच जाते हैं और ये पॉसिबल भी है।
ओके। डेफिनेटली हाँ पूछते हैं। हाँ पॉसिबल भी है।
मतलब अब तो बहुत सारे लोग इंडिया में पहुंच रहे हैं।
<laughs>
तो अब ये चीज़ है कि अगर कोई ट्वेंटी थाउजेंड पे ये सोचता है कि यार मैं ना चार हज़ार रुपये हर महीने इन्वेस्ट कर दूँ, ठीक है आपने चार हज़ार रुपये करे, मैं मना नहीं कर रहा कि मत करो, अच्छी बात है, वो चार हज़ार रुपये आपके तीन साल में डेढ़ लाख रुपये हुए।
ठीक है। हम्म हम्म।
पर अगर आप तीन साल बाद फिर से यहाँ पे पैसा देखते हो, आपके पास एक लाख रुपया, शायद आप बीस हज़ार कर सकते हो।
जी, सही बात है।
तो वो दो लाख रुपए में उतना ही आपका, सॉरी दो लाख रुपए बनता है, ढाई लाख रुपए जो एक साल में ही आपका उतना कवर कर देगा बीस हज़ार रुपए के हिसाब से।
हाँ बिल्कुल।
तो यहाँ पे सेम चीज़ है कि लोग क्या गलती करते हैं, वो अपने स्किल्स में इन्वेस्ट नहीं करते, वो पहले फोकस करते हैं कि मैं किसी जैसे बिटकॉइन में इन्वेस्ट कर दूं या किसी Get rich quick scheme में इन्वेस्ट कर दूं जहां से जल्दी पैसा है।
ओके। Okay. Okay. ओके. Okay. ओके.
तो Personal Finance की जर्नी की स्टार्टिंग ही आपके खुद के सेल्फ इन्वेस्टमेंट्स होनी चाहिए।
ओके. अच्छा।
हाँ जी।
ओके, यानी खुद के ऊपर स्किल स्किल डेवलप की जाए कि जिससे फिर आप और फाइनेंस और मनी बना सकें। पहले पैसा लगाओ पैसा बनाने के लिए, मतलब खुद पे लगाओ, खुद सीखो इसी अर्निंग स्किल, उसके बाद फिर उससे पैसा बनाओ।
एग्जैक्टली।
ओके ओके।
हाँ जी।
तो मतलब जैसे एक चीज तो ये हो गई जैसे अ, सृजन भाई की, मतलब डेफिनेटली कि जब अगर बिगिनिंग फेज में है तो वो भाई थोड़ा बहुत भी अर्न कर रहा है तो इन्वेस्ट करके वो ज्यादा करे। लेकिन जैसे अगर जैसे अभी आप जिस पोजीशन पे हैं कि जहाँ पे आप ई कॉम ई कॉम कर रहे हैं, आप एनिमेटेड वीडियोस कर रहे हैं, आप आपके क्रिप्टो में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, फिर फर्दर थिंग बहुत सारे इन्वेस्टमेंट होंगे, तो अर्निंग के सोर्सेज भी आपके ज्यादा हैं और इन्वेस्टमेंट सोर्सेज भी ज्यादा, आपके एक्सपेंसेस भी होंगे। तो मेरे माइंड में क्या थिंक है कि Personal Finance ये होता है कि एक एक इंटरमीडिएट लेवल पे अगर बंदा आ गया है तो उसके अर्निंग के सोर्सेज भी चार पांच जगह से हैं और वो इन्वेस्ट भी अलग अलग जगह कर रहा है, तो उसे प्रॉपर वे में मैनेज करना कि भाई कितना मैं इन्वेस्ट करूंगा, कहाँ कहाँ से पैसा कितना आ रहा है, उसको ट्रैक करना, अ, क्या ये Personal Finance है? मैं इसे Personal Finance समझा था, तो मैं सही हूँ या गलत हूँ?
हाँ, अ, ये पार्ट ऑफ Personal Finance है। मतलब आप देखोगे तो Personal Finance में तीन चार चीज़ें ही आती हैं।
ओके, ठीक है।
आपका बजटिंग, आपका अकाउंटिंग, इन्वेस्टिंग, सेविंग्स।
ओके ओके ओके
तो बजटिंग मतलब आपने खर्चा वर्चा, अपना एक्सपेंस देख लिया कि आपके हाथ में अगर एक लाख रुपए आप कैसे खर्च करने वाले हो।
ओके।
अकाउंटिंग मतलब आपको पता है कि मेरा पैसा कहाँ से कितना आ रहा है, कहाँ कितना जा रहा है, आपके पास एक पूरा लेजर है उस चीज़ का, बही खाता है।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
और इन्वेस्टिंग, आप अपना पैसा से पैसा क्रिएट करना चाहते हो।
हम्म।
सेविंग जो आपके रोज़मर्रा का खर्चा है, आप उसके लिए थोड़ा बहुत सेव कर रहे हो अपना।
ओके ओके ओके
तो मोटा मोटा ये तीन चार चीज़ें ही हैं।
ओके।
और अगेन जैसे मैं सब लोगों को बोलता हूँ कि आपको ना अपना इंसान को खुद को समझना चाहिए पहले। जैसे हम कहते हैं कि मैं किसी स्टॉक में पैसा इन्वेस्ट करूँ, तो हम स्टॉक के लिए कंपनी में बैठ के बीस घंटे रिसर्च करेंगे, उसकी बैलेंस शीट देखेंगे, पी रेशो देखेंगे, दस चीज़ें देखेंगे।
हम्म हम्म। सही है, सही बात। <laughs>
बट वो बीस घंटे का हम पहले खुद पे नहीं लगाते, ये समझने के लिए कि हम कैसे इंसान हैं in compare like in respect to कि मेरी आगे की जर्नी कैसी रहेगी।
Okay okay.
मेरे को ये तो समझना पड़ेगा मैं आज कौन हूँ और कहाँ पर स्टैंड करता हूँ।
Right right.
तो सबको मैं सजेस्ट करता हूँ कि पहले बीस घंटे खुद पर लगाओ, अपने सेल्फ असेसमेंट करो, ऑनेस्ट असेसमेंट करो कि मैं कहाँ पर स्टैंड करता हूँ आज।
Okay. सही बात है। ओके।
ये मेरा पॉइंट ए है।
ओके।
मेरे को आज से दस साल बाद कहाँ जाना है वो मेरा पॉइंट बी है।
ठीक है।
जैसे आज जब मैं ट्वेंटी टू की एज पे था तो मेरे पास सेविंग्स नहीं थे, मेरे को लोन भी चल रहा था और मेरे को ये पता था कि मेरे को थर्टी पे से फॉर एग्जांपल थर्टी पे मुझे मिलियनर बनना है।
हम्म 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 हम्म। ओके।
अब अगर कोई मुझे उस टाइम बोलता है कि तू अभी से इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दे तो बेवकूफ़ी होती, क्योंकि जब मेरे पास ला गोल होना चाहिए कि मैं वो लोन को क्लियर कर दूं।
हम्म। ओके। ओके।
तो उस टाइम पे मैंने जब सेल्फ असेसमेंट करी मान लो, तो मुझे समझ आया कि मेरी ये चीज़ें हैं, पहले लोन क्लियर करना चाहिए फिर आगे की चीज़ें देखूं।
हम्म हम्म। ओके।
एंड सिमिलरली अपने आप को जानना चाहिए। जैसे अब मैं अपने आप को अगर जानता हूँ तो मुझे पता है कि मैंने फॉर एग्जांपल बिटकॉइन में पैसा इसलिए इन्वेस्ट करना स्टार्ट करा था क्योंकि मेरे को लालच था।
हम्म हम्म।
मैं बिल्कुल अगर सीधी कट टू कट बात करूँ, मैं वो लालच था और मुझे जल्दी पैसा कमाना था।
ठीक है। हम्म ठीक है। ओके।
ये दो रीजन की वजह से मैंने शुरू करा था क्योंकि मैंने देखा लोग हफ्ते हफ्ते में मनी टू एक्स कर रहे हैं, थ्री एक्स कर रहे हैं, मैं नहीं कर रहा, तो एक फोमो हुआ, फोमो हुआ तो चलो मैं भी करूँगा।
ठीक है। हम्म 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 हम्म। सही बात है।
तो उस चीज़ से मैंने शुरू करा। अब मुझे पता है कि मैंने एक बार एक्सेप्ट कर लिया ना कि मैंने लालच से शुरू करा, मैंने फोमो की वजह से शुरू करा, मेरे लिए इस पे काम करना आसान है क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि जो आपका आउटर वो है ना बैंक बैलेंस है, वो आपके इनर बैंक बैलेंस पे डिपेंड करता है।
हम्म हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म हम्म।
मतलब आप खुद से कितना ग्रो कर रहे हो उसका कुछ परसेंटेज आउटसाइड में आप देख सकते हो वैल्यू में।
ओके। ओके ओके ओके।
तो ये असेसमेंट बहुत ज़रूरी है कि आप समझो कि आप क्यों इन्वेस्ट करना चाहते हो। ऑनेस्ट रहो खुद से, आप पेशेंट हो या नहीं हो, आपके अंदर वो जो हम बोलते हैं डिटर्मिनेशन है, कितना टाइम लगा सकते हो इस चीज़ में।
हम्म हम्म
क्या सिर्फ आपको पैसिव टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट करनी है, यार मैं अभी टाइम नहीं लगा सकता, मेरी दो साल काम के लिए ही फोकस है, मैं दो साल बाद देखूंगा।
हम्म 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 हम्म
जैसे मेरा twenty seventeen, eighteen, nineteen purely passive investing थी।
हम्म हम्म। ओके।
मैंने एक बार जितना क्रिप्टो में लगाया, लॉस खाया, उसे बुक करा लॉस को, और फिर आगे बिटकॉइन, इथीरियम, रिपल में लगाकर मैंने ढाई साल छोड़ दिया।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
मैंने, आप मानोगे नहीं, मैंने ढाई साल में एक बार अकाउंट नहीं खोला होगा अपना।
अच्छा। <laughs>
इतनी पैसिव इन्वेस्टिंग थी। और सेम मतलब कुछ म्यूचुअल फंड्स खुलवा लिए तो महीने के पैसे कट रहे हैं, क्योंकि तब मेरा फोकस था मैं अपना काम को ग्रो कर लूँ।
ठीक है। ओके ओके।
फिर ट्वेंटी ट्वेंटी में टाइम मिला, फ्री हुआ, तब मैंने उसको एक्टिवली करना स्टार्ट करा।
हम्म। ओके।
तो ये चीज़ भी समझनी है कि आप किस टाइप के इन्वेस्टर हो, आपके लिए क्या इन्वेस्टमेंट स्टाइल सूट करता है।
ठीक है।
जैसे कुछ लोगों के लिए है वो हाई रिस्क ले सकते हैं, मैं हाई रिस्क ले सकता हूँ क्योंकि मेरी वो बचपन से एक ऐसी नेचर क्रिएट हो चुकी।
ठीक है। ठीक है। ओके।
और मेरे को जो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो मेरे को ऑफकोर्स क्योंकि मैं हाई रिस्क ले रहा हूँ तो मेरे को रिवॉर्ड भी हाई चाहिए।
ओके।
तो मेरा I am okay अगर मेरे को दस साल वेट करना पड़े, क्योंकि मेरे अंदर पेशेंस भी है।
ओके। हम्म। ओके।
तो और मेरा इमीडिएट कोई गोल नहीं है।
समझ गया।
जैसे इस साल मेरा कार का ईएमआई खत्म हो गया, तो मेरे पास कोई आउटस्टैंडिंग लोन या ईएमआई नहीं है, और मेरे को भी कोई इमीडिएट ऐसे खर्चे की भी नीड नहीं है दो साल तीन साल में।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
तो मैं दो तीन साल में ज़्यादा पैसा भी इन्वेस्ट कर सकता हूँ लॉन्ग टर्म सोच के।
हम्म हम्म। ओके। ओके। ओके।
तो ये चीज़ें भी सोचनी पड़ती हैं कि ऐसा तो नहीं मेरे को दो साल में कहीं एक साल में कुछ कोई अच्छी खासी चीज़ लेनी है जिसके लिए अच्छा खासा पैसा जाएगा, लोन लेना पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
ये सारी चीज़ें ना सोच के आपको पेन पेपर पे बीस घंटे मैंने इसीलिए बोला कि आपके आराम से दस दिन जाएंगे इसमें, बारह दिन जाएंगे, बट एक बार आपको पिक्चर पता चल गई ना आप कहाँ पर स्टैंड करते हो और आपको कहाँ जाना है, उस केस में वो चीज़, वो जर्नी आसान है।
हम्म। ओके। हम्म हम्म हम्म।
वरना आप इमेजिन करो आप एक ट्रेन में तो चढ़ गए पर आपको पता नहीं कि कहाँ जा रही है,
<laughs> समझ गया। <laughs> ओके।
तो वो रिस्की चीज़ है।
ओके ओके। सो सबसे पहले अपने आप को समझना चाहिए, अपना पॉइंट ए बनाना चाहिए और फिर हमको कहाँ जाना है तो पॉइंट बी, तो वहां तक पहुंचने का रास्ता हमें खुद सोचना चाहिए। पहले खुद को समझना चाहिए इंसान को कि भाई आप क्या हो, आप क्या लेवल पे हो। किसी और जगह इन्वेस्ट करने से जो रिसर्च करते हैं उससे पहले सबसे पहले अपने पे इन्वेस्ट करने के लिए रिसर्च करो कि आपको क्या इन्वेस्टमेंट की जरूरत है।
Okay okay.
एग्जैक्टली।
तो अ, सृजन भाई मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि अ, ये Personal Finance को मैनेज कैसे किया जाए। जैसे अगर मैं पूछूं इन टर्म्स में कि जैसे डेली बेसिस पे काफी सारे हम खर्चे करते हैं, अर्निंग भी होती है, जैसे मंथली एक्सपेंस अगर हम ट्रैक करना चाह रहे हैं, Personal Finance अपन मैनेज करना चाह रहे हैं कि भाई कितना हम कमा रहे, कहाँ से कमा रहे और कितना काम गवा रहे हैं, क्या इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो इसको अगर एक बिगिनर लेवल पे अगर कोई मैनेज करना चाहता है तो कैसे मैनेज कर सकता है, क्या गाइडेंस देंगे आप?
ओके, अच्छा क्वेश्चन है भाई। अ, तो सबसे पहले मैं बोलूँगा कि आपको जैसे जहाँ से भी सैलरी वगैरह लेते हो तो एक आपको पता है कि इस तारीख को मेरी इतनी सैलरी आती है।
हम्म।
जैसे मान लो हर तीस तारीख को मेरे हाथ में पचास हज़ार रुपये आते हैं।
हम्म।
अब ये चीज़ मैंने अपने पापा से सीखी है कि जो जो मेरे महीने के फिक्स खर्चे हैं उनको मैं डेट के साथ अपने पास लिख के रखता हूँ।
ठीक है। ओके।
जैसे हर महीने की छब्बीस तारीख को मेरा वोडाफोन का बिल आता है पाँच सौ नब्बे रुपये का।
ठीक है।
मुझे पता है, मेरे को मेरी डेट्स के हिसाब से मेरा बिल का अमाउंट पता है।
ठीक है।
मुझे पता है कि मेरे को कब वाईफाई का पे करना है, मुझे पता है कि मेरे को कब किसी और चीज़ का, किस दिन मेरा नेटफ्लिक्स का कटेगा, किस दिन, ये सब लिख के रखा है मैंने।
ठीक है। ठीक है।
ये डेट्स के हिसाब से ना मुझे एक क्लैरिटी आ गई कि यार मेरे हर महीना इतना रिकरिंग खर्चा तो रहेगा ही रहेगा।
ओके।
से फॉर एग्जाम्पल मेरा हर महीना चार हज़ार रुपये रिकरिंग खर्चा रहेगा ही रहेगा।
ठीक है।
अब क्योंकि अगर मैं पचास कमा रहा हूँ तो अगेन डिपेंड करता है कि मैं किस सिचुएशन में हूँ।
हम्म।
अगर मेरे पास कोई लोन नहीं है, कुछ मेरी ऐसा इमीडिएट नीड नहीं है कि मैं फैमिली को सपोर्ट करूँ, तो मैं ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकता हूँ।
ओके। ठीक है। बिल्कुल।
तो उस केस में वो वाला पार्ट आ जाएगा। बट अगर मेरे पास अच्छा खासा है एक अमाउंट मैंने ले रखा है home loan, car loan, business loan, तो मैं नहीं कर सकता।
हम्म। hmm. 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 हम्म।
तो उस केस में बट फिर भी मैं ट्वेंटी परसेंट तो करूंगा ही करूंगा।
ओके।
ये बेसिक रूल है, मतलब fifty Thirty twenty rule बोलते हैं कि फिफ्टी परसेंट आपका एक्सपेंस, थर्टी परसेंट आपका वांट्स, ट्वेंटी परसेंट आपका नीड्स।
ओके। okay. हम्म।
तो आपका ट्वेंटी परसेंट मिनिमम सेविंग होना चाहिए।
हम्म, ओके।
तो ट्वेंटी परसेंट जो आपका मिनिमम सेविंग है ये तो होना ही चाहिए।
हम्म।
अगर आपके पास नहीं है कोई खर्चा, कोई लोन, आप फिफ्टी परसेंट भी कर सकते हो।
ओके।
जितना अभी करोगे उतना अच्छा है लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि ये चीज़ ना शाहबाज भाई बैलेंस हो जाती है।
ओके।
जैसे आज मेरे पास शायद कोई लोन नहीं है, बट एक बार शादी होती है, बच्चे होते हैं आपके, फिर वो चीज़ें दोबारा फिफ्टी से नीचे आ जाएगा परसेंटेज, ट्वेंटी पर आ जाएगा।
ओके। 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 ओके।
एंड हिस्टोरिक डेटा के हिसाब से जब इंसान फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री का होता है तो उसका जो सेविंग परसेंटेज होता है वो दोबारा बढ़ जाता है, क्योंकि तब तक नॉर्मली उसके बच्चों की जॉब स्टार्ट हो जाती है और उसके मोटे मोटे सारे खर्चे निपट चुके होते हैं, होम लोन का ईएमआई खत्म हो चुका होता है, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं।
समझ रहा हूँ। हाँ। ओके। ओके। समझ गया। सही बात है।
तो जो ये ट्वेंटी टू टू ट्वेंटी एट का ब्रैकेट है और जो ये फिफ्टी टू टू ऑनवर्ड्स का ब्रैकेट है, यहाँ आप सबसे ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो।
सही बात है। हम्म। ओके। ओके। ओके।
ट्वेंटी एट ट्वेंटी nine से फिफ्टी वन के बीच में मुश्किल है।
के बाद हाँ ओके, तब ज्यादा खर्चे बढ़ जाएंगे तो आप ज्यादा सेव नहीं कर पाओगे।
हाँ, ज़्यादा आप
तो जो यही एज है ट्वेंटी टू के बाद कमाना भी स्टार्ट करता है इंसान और ट्वेंटी एट तक के बीच में इन्वेस्ट कर सकता है जितना करे, उसके बाद फिर उसके खर्चे एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे। Okay okay ओके।
एग्जैक्टली। तो ये चीज़ हमेशा सोचनी चाहिए। और अगेन जब भी आप इन्वेस्ट वगैरह कर रहे हो तो मैं सबको सजेस्ट करता हूँ कि आप बेसिक्स अपने क्लियर रखो।
हम्म। ओके।
और सबसे पहले एक हेल्थ इंश्योरेंस ले लो अच्छी, एक लाइफ इंश्योरेंस ले लो, दोनों मिला के आपको पच्चीस हज़ार रुपये तक की साल की पड़ेंगी मैक्सिमम।
ओके। ओके ठीक है। ठीक है।
इससे आपका एक सिक्योरिटी रहेगी। जैसे अ, मेरे एक फ्रेंड है, उसके पापा के लास्ट डेढ़ साल में तीन ऑपरेशन हुए, जिसका अ, कुछ पंद्रह सत्रह लाख रुपए खर्चा आया।
ओके।
तो क्योंकि उसने अच्छी हेल्थ इंश्योरेंस ले रखी थी, उसके जेब से खाली डेढ़ लाख रुपया गया, बाकी सारा हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी ने पे करा।
ओके। हम्म हम्म हम्म। काफी अच्छी बात है, हेल्प मिल जाती है काफी।
तो वो अवेयर था।
हम्म ओके।
एग्जैक्टली।
नहीं है लोग, काफी लोग अवेयर नहीं है ये चीज से, लाइफ इंश्योरेंस।
तो अगर आप बिल्कुल नहीं, तो अगर आपकी फैमिली में आपके पेरेंट्स का ऐसा स्टेज आ रहा है कि आपको दिख रहा है कि हो सकता है फ्यूचर में नीड पड़े, जैसे आज के टाइम में बीमारियां कॉमन हो गई हैं, तो वो चीज़ करा लेनी चाहिए।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। Of course of course.
जितना जल्दी कराओगे उतना सस्ता पड़ेगा,
Okay okay
जितना लेट कराओगे उतना महंगा पड़ेगा।
okay okay okay.
तो ये चीज़ सबसे पहले। दूसरा, आपका मिनिमम, अगर आप इंडिपेंडेंट अर्नर हो, मतलब आपकी अर्निंग से किसी और की ज़रूरत नहीं है, तो आपके पास मिनिमम छः महीने का अपना एक्सपेंस जो मंथली है वो होना चाहिए।
ठीक है। हम्म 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 हम्म।
तो जैसे मैंने बोला कि चार हज़ार मान लो मेरा रिकरिंग एक्सपेंस है और उसके साथ मेरा महीने का दस हज़ार रुपये और एक्सपेंस है, तो मोटा मोटा मेरा पंद्रह हो गया।
ओके। हम्म। ठीक है। ओके
अब पंद्रह इंटू छः मैं नब्बे हज़ार रुपये अपने पास सेव करके रखूंगा किसी लिक्विड फंड में, जहां पर मैं इजीली एक्सेस कर सकता हूँ, ताकि किसी दिन अगर मुझे ज़रूरत पड़े तो मेरे पास एक छोटा सा अमाउंट है और इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ।
ओके ओके okay ओके
और अगर मैं मतलब अगर मेरी फैमिली मेरे पे डिपेंडेंट है तो उस केस में एक साल का।
ओके ओके ओके.
तो कुछ लोग अब ये भी कर सकते हैं जिनको मतलब अ, अगर उनके पास ऑप्शन है, वो नब्बे हज़ार की जगह फॉर एग्जांपल डेढ़ लाख भी सेव कर सकते हैं, अगर उन्हें वो चीज़ थोड़ा बेटर फील करती है, मतलब उन्हें वो चीज़ ज़्यादा सेंस ऑफ सिक्योरिटी देती है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको पता होना चाहिए कि वो अमाउंट कितना होना चाहिए आपके लिए, जो आपको एक रात को वो कहते हैं ना कि चैन की नींद आए आपको रात को, वैसे वाला।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। ओके।
तो ये इमरजेंसी फंड आपके पास होना चाहिए। अगर आप बिजनेस कर रहे हो, आप फ्रीलांसर हो, तो आपका बिजनेस एक्सपेंस भी होगा, टूल्स का खर्चा, होस्टिंग का खर्चा, ये सारी चीज़ों का।
ठीक है। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो वो छः महीने का बिजनेस एक्सपेंस है उसका भी आपके पास एक इमरजेंसी फंड होना चाहिए,
हम्म हम्म। ओके ओके।
ताकि कल को अगर आपका एक महीना नहीं चला बिजनेस तो ऐसा ना हो कि ठप हो जाए, बंद हो जाए।
हम्म। ओके। Got it.
तो छः महीने का आपके पास खर्चा, अगर टीम की सैलरी जाती है तो उसमें लिखो, वो भी छः महीने की आपके पास सेव होनी चाहिए।
ठीक है। ओके।
हाँ जी।
ओके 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 तो ये सब प्री प्लान हम्म या या प्लीज।
और उसके हाँ, ये सब प्री प्लान और उसके बाद जब आप ये सारी चीज़ें कर चुके, फिर मैं सजेस्ट करता हूँ सब लोगों को कि आप एक फ़ी ओनली एडवाइजर के साथ एक बार बैठो।
हम्म। ओके।
अभी क्या लोग करते हैं गलती, वो लोग ना अगेन मतलब मैं इसमें ये भी नहीं बोलूँगा कि इंटायरली लोगों की गलती है, क्योंकि हमारा सिस्टम ऐसा है कि हम शाइनी ऑब्जेक्ट को चेस करते हैं।
हम्म। हम्म। राइट।
कोई नई ऐप आ गई, कोई नया स्टॉक सुन लिया, किसी दोस्त ने बोल दिया, और ये ऐसी मार्केट है जहाँ अंधों में काना राजा जो बोलते हैं ना कि वैसा वाला, तो बेटर ये है कि आप किसी प्रोफेशनल के साथ बैठो जिस इंसान ने, जैसे मैं कई बार लोगों को एग्जांपल देता हूँ कि आपको अगर डॉक्टर बनना है, आपको सर्जरी सीखनी है, चीर काट जिसमें होती है, क्या आप अपने क्लासमेट से सीखना चाहोगे या ऐसे प्रोफेसर या डॉक्टर से सीखना चाहोगे जिसने 20 साल वो सर्जरी करी है
हाँ। हाँ। बस सही है। बिल्कुल है। ओके। हम्म हम्म हम्म। सही बात है, बीस साल जिसने सर्जरी करी है।
ना? तो जिस इंसान ने 20 साल सिर्फ पढ़ाई ही इन्वेस्टिंग और इन सारी चीज़ों की करी है, जो लोगों को सिर्फ फी ओनली एडवाइजर जिसे हम बोलते हैं, जो लोगों को सिर्फ इसी चीज़ में गाइड करता है, हम उसके पास नहीं जाते क्योंकि हम सोचते हैं अरे 2000 रुपये ले लेगा मुझसे,
हम्म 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 हम्म। सही है। सही बात है।
पर वो आपको जो 2000 रुपये में वैल्यू देगा वो तो सोचो।
सही बात है। दो बीस साल की पढ़ाई दे देगा वो उसकी।
तो ये चीज़
<laughs>
एग्जैक्टली, और वो आपको ऐसी चीज़ें बताएगा जो आपको लोग नहीं बता रहे।
दो हजार में। सही बात है बिल्कुल।
तो ये चीज़ मैं सबको रेकमेंड करता हूँ कि एटलीस्ट एक बार आप किसी फी ओनली एडवाइजर से बात करो, दो तीन हज़ार रुपये एक घंटे के वो लेते हैं या एक सेशन के लेते हैं।
ओके। ठीक है। ठीक है।
मैं क्रिप्टो के लिए भी जब मैंने लॉस खाया था बहुत ज़्यादा 2017 के एंड में, मतलब जब बेयर मार्केट 2018 में स्टार्ट हुई थी, मैंने तीन शाहबाज भाई तीन फी ओनली एडवाइजर्स जो क्रिप्टो के थे उनको हंड्रेड हंड्रेड डॉलर पे करा, उनके साथ एक एक सेशन लिया।
हम्म हम्म हम्म। ओके। ओके।
वहाँ से मुझे जितनी क्लैरिटी मिली ना, उससे पहले मुझे नहीं थी।
ओके।
और अभी भी जो उन लोगों ने मेरे को स्ट्रैटेजीज बता रखी है मेरे लिए आज तक काम करती हैं, उनसे मैं आज भी टच में रहता हूँ।
हम्म।
तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप किसी एक्सपर्ट से हेल्प लो, मुझसे मत पूछो क्योंकि मैं अपनी लाइफ खुद अभी फिगर आउट कर रहा हूँ।
ओके। ओके।
मैं आपको कुछ बताऊंगा वो मेरी लाइफ की सिचुएशन के हिसाब से है।
सही बात है। हाँ डेफिनेटली सही बात है।
तो इन बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स से लोग पूछते हैं, इन्फ्लुएंसर्स ने स्टॉक बता दिए, तो वो भी चीज़ नहीं करनी चाहिए।
हम्म। <laughs>
आपको समझना चाहिए कि आपकी लाइफ है, आप अपनी लाइफ का, मैं लोगों से हमेशा पूछता हूँ अपनी लाइफ का कंट्रोल किसी और को कैसे दे सकते हो, आपने किसी और के कहने से कैसे कुछ खरीद लिया और फिर आप बोलते हो मेरा लॉस हो गया।
सही है। सही बात है। सही है। बिल्कुल बिल्कुल राइट।
तो ये प्लानिंग ज़रूर करनी चाहिए, वो आपको बेस्ट हेल्प करेंगे, वो आपको टैक्स वगैरह में भी हेल्प करवा देंगे।
डेफिनेटली। ओके।
अगर काफ़ी लोग टैक्स के हिसाब से, सेविंग के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, जिनका मान लो 8-10 लाख 15 लाख का साल का इनकम है, उनके पास टैक्स सेविंग ऑप्शंस भी होते हैं।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
तो वो लोग यहाँ पे जैसे किसी से अगर कंसल्ट करते हैं, they will help you out in this as well. And मैं तो अभी भी भाई दिन का मिनिमम 1 से 2 घंटा सिर्फ ये C A, financial advisors, C S वगैरह के साथ स्पेंड करता हूँ सीखने के लिए।
Okay. ओके।
ओवरऑल बहुत सारी चीज़ें जो मेरे को नीड है।
Okay.
ओके ओके, समझ गया।
हाँ जी।
ग्रेट। नहीं काफी मतलब अपना पहले एक तो प्लान बना, मतलब अर्निंग कितना अपना बना ले आपके भाई छह महीने तक आप स्टैंड कर सको अपने लेवल पे कि भाई अगर आपके पास में कुछ वर्क ना आए, अगर फ्रीलांसर तो कोई वर्क ना आए या आपकी जॉब भी चली जाए तो आप छह महीने तक स्टैंड कर सको, इतना आपके पास में अर्निंग होना चाहिए। Then फिर आप अपने हिसाब से जब आप कैपेबल हो कि आप पे कर सकते हो किसी को, इतना फंड भी आ रहा है आपके पास, इतना कैश फ्लो है, तो फिर आप किसी paid advertise sorry paid adviser के पास जाके एडवाइस लें, तो वहाँ से वो अच्छा गाइडेंस भी देंगे आपको, आपका आगे का फंड मैनेज करने के लिए, इन्वेस्टमेंट के तरीके या टैक्स सेविंग के तरीके भी वो आपको गाइड कर देंगे और वो हेल्पफुल रहेगा।
एडवाइसर। हाँ जी।
ओके, काफी अच्छे से, काफी अच्छा बताया सृजन भाई।
एग्जैक्टली।
मैं लास्ट ये पूछना चाहूँगा आपसे एक बार कि जैसे आपने क्रिप्टो के अंदर भी काफी लॉस खाया है, उसके बाद आपने जैसे एडवाइस भी ली है, तो क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने का सही तरीका क्या है कि ऐसे क्रिप्टो में इन्वेस्ट करें आप? क्या क्रिप्टो के बारे में थोड़ा कुछ बताइए आपके एक्सपीरियंस से।
भाई अगेन पहले खुद से सच पता करो, मतलब जैसे मैंने लोगों को बोला, अभी क्या है लोगों के अंदर ना, मैं सच बोलूं तो भाई लोगों के अंदर हिम्मत नहीं होती कि वो खुद से हार्ड क्वेश्चंस पूछें और सच से।
हम्म।
जब मेरे अंदर भी ऐसा नहीं कि मैं आज बोल रहा हूँ तो मेरे अंदर वो चीज़ एकदम से आ गई, मेरे को भी हार्ड तरीके से सीखनी पड़ी। जब मैंने लॉस खाया, मैंने एडवाइजर से बात करी, फी ओनली एडवाइजर से, उन्होंने मुझसे पहला क्वेश्चन पूछा कि भाई जिस मार्केट को तुम समझते नहीं हो, तुमने अपने और अपने बेस्ट फ्रेंड की लाइफ सेविंग्स कैसे इन्वेस्ट कर दी, क्या रीजन था?
हम्म। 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 हम्म, हम्म। ओके।
मैंने उसे बहुत घुमाया, मैंने उसे बहुत बोला, ये लोगों ने बोला, उसने कहा तुमने क्यों करी, मेरे को ये बताओ।
<laughs>
इवेंचुअली मेरा अंदर से आंसर निकल कर रहा है लालच।
हाँ।
सिंपल कि लालच हो रहा था।
ओके।
लालच क्यों हो रहा था?
ठीक है।
क्योंकि आसपास के लोग बता रहे थे वो पैसा कमा रहे हैं।
ओके।
तो वो चीज़ मैंने एक्सेप्ट करी। उस चीज़ से ना मेरे को जितनी शांति मिली और जितनी क्लैरिटी मिली वो मुझे आगे तक हेल्प करती आती है।
हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले लोगों को ये पूछना चाहिए वो क्यों इन्वेस्ट करना चाहते हैं।
ओके। ओके।
एंड कोई बुरी बात नहीं भाई अगर आप लालच से शुरू करना चाहते हो, बट फिर बुरी बात ये चीज़ है अगर आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे।
अच्छा। <laughs> सही बात है।
क्योंकि जब आपके अंदर एक्सेप्टेंस नहीं है तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकते और उस केस में आप अपना क्रिप्टो पोर्टफोलियो ग्रो नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
तो यहाँ से स्टार्ट करो, पूछो मैं क्यों करना चाहता हूँ, ये समझो कि मैं कितना, वही सेल्फ असेसमेंट कि मैं कितने टाइम तक करना चाहता हूँ, कितना रिस्क है मेरा, मेरी कोई आउटस्टैंडिंग खर्चे तो नहीं, मेरे, मैं वन टाइम इन्वेस्ट करना चाहता हूँ या मैं जैसे हर महीने कुछ खरीदना चाहता हूँ, और मैं कितने साल तक करना चाहता हूँ।
ओके। ठीक है। हम्म। ठीक है। ठीक है। ठीक है। हम्म। हम्म।
ये जब आप सारी चीज़ें फिगर आउट कर लेते हो तो वही आपको एक पॉइंट ए मिल जाएगा, आपको समझ आ गया।
हम्म।
जैसे फॉर एग्जांपल कि मेरा हर महीने पचास हज़ार रुपये मैं कमाता हूँ, मैं क्रिप्टो में वही पैसा डालूंगा जो मैं अफोर्ड कर सकता हूँ लूज करना भी, क्योंकि बहुत रिस्की मार्केट है।
हम्म, हम्म। ठीक है। ओके।
ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप वही पैसा डालो जो आपको नेक्स्ट तीन साल में नीड नहीं है, या अगर वो जला भी दो आज अपने सामने रख के तो कोई दुख ना हो।
ठीक, बिल्कुल। ओके। ओके ओके, समझ गया।
तो मैक्सिमम लोगों के लिए जो मैंने फी ओनली एडवाइजर्स वगैरह से सीखा है वो सजेस्ट करते हैं पाँच परसेंट।
हम्म। हम्म।
पाँच परसेंट आपका जो भी पोर्टफोलियो का अमाउंट है वो आप इसमें डाल सकते हो।
हम्म। हम्म।
मतलब अगर आप हर महीने बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप इसमें, और आपकी टोटल फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ है, तो आप इसमें पाँच परसेंट वहाँ का एलोकेट कर सकते हो।
ओके। हम्म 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 हम्म। ओके। ओके, क्रिप्टो के लिए आपके ट्वे- आपके टोटल इन्वेस्टिंग बजट का ट्वेंटी फाइव परसेंट आप क्रिप्टो में डाल सकते हो।
हाँ जी। हाँ जी।
ओके।
तो और धीरे धीरे आपका एक्सपीरियंस आ जाए तो आप उसको फाइव को टेन कर दो।
ओके। ओके।
मेरी वाली गलती मत करो कि सारा पैसा एक साथ डाल दिया।
ठीक है।
और वो अच्छी भी चीज़ काम करी थी कि मेरे तीन चार हफ्ते में पैसा ट्रिपल हो गया था, बट बुरी इसलिए थी क्योंकि मेरे को किसी ने सिखाया नहीं कि प्रॉफिट कैसे लेते हैं।
ओके। अच्छा। ओके।
तो मान लो अगर मैंने एक लाख रुपए डाले तो वो साढ़े तीन लाख रुपए हो गए, बट जब मार्केट क्रैश हुई तो वो गिर के वापस पाँच हज़ार पर आ गए, मतलब साढ़े तीन लाख से पाँच हज़ार।
बाप रे, इतना लॉस। <laughs>
तो अब सोचो मेरे को पाँच से वापस अगर एक लाख रुपए पे जाना है तो मैं अपना पैसा बीस गुना करना है, बीस गुना।
राइट, बीस गुना करना है।
तो मेरा ये पूरा का पूरा चार साल तो उसी चीज में चले गए, लॉस को रिकवर करने में।
बिल्कुल। बिल्कुल। Of course definitely.
तो ये चीज़ मैं सजेस्ट करूंगा लोगों को। और उसके बाद अगर आपको अगेन क्रिप्टो स्टार्ट करना है तो समझना पड़ेगा कि पेशेंस का गेम है।
ओके।
और मिनिमम आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि पाँच साल का आप टाइमलाइन रखो कि मैं पाँच साल तक तो इसको देखूंगा, समझूंगा, करूंगा, हल्का हल्का करूंगा।
ठीक है। ठीक है।
और इसमें गेट रिच क्विक वाली चीज़ के पीछे मत भागो। जैसे भी बहुत सारे लोगों ने डोज कॉइन देख लिया, शिबा कॉइन देख लिया, और ऐसे बहुत सारे मीम कॉइन आते हैं वो देख लिए, वो चीज़ मत करो।
हम्म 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 हम्म, हाँ हाँ। ओके।
किसी एक्सपर्ट से सीखो। मैंने गलती क्या करी थी स्टार्टिंग में जब मैं खरीदने लगा था, जो आज भी लोग करते हैं गलती, बहुत कॉमन चीज़ है क्योंकि किसी ने समझाया नहीं।
ओके। हम्म हम्म।
उस टाइम पे एक बिटकॉइन आता था भाई, शाहबाज भाई, शायद अट्ठारह हज़ार डॉलर या उन्नीस हज़ार डॉलर का हाईएस्ट आता था ट्वेंटी सेवनटीन में।
ठीक है।
जब मैंने देखना शुरू करा था तब दस हज़ार डॉलर का था, मतलब उस टाइम के हिसाब से छः साढ़े छः लाख रुपए।
ओके। ठीक है।
तो मेरे पास उतने पैसे नहीं थे, मेरे पास कम थे।
ओके।
तो मैंने क्या सोचा, मैंने कहा यार ये तो मैं नहीं खरीद सकता पूरा, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
मेरे पास उस टाइम इथीरियम भी शायद अस्सी हज़ार एक लाख रुपए का था, मेरे पास स्टार्टिंग में उतने भी नहीं थे, मैंने दस हज़ार रुपये से शुरू करा था।
ओके।
मैंने कहा इथीरियम भी मैं पूरा नहीं खरीद सकता, तो रिपल कॉइन था उस टाइम पे जो बहुत सस्ता था।
ओके। ठीक है। ओके।
मैंने क्या कर सोचा, मैंने कहा ना मैं पूरा बिटकॉइन खरीद सकता हूँ ना मैं पूरा इथीरियम खरीद सकता हूँ, तो चलो मैं बहुत सारा रिपल खरीद लेता हूँ, ये तो मुझे काफ़ी सारा मिल जाएगा।
ओके। <laughs> सही, क्वांटिटी ज्यादा आ जाएगी।
पर ये वैसी बात हो गई, हाँ हाँ, क्वांटिटी ज़्यादा आ जाएगी, पर ये वैसी बात हो गई, मैं घर का सामान लेने गया तो आटा तीन सौ रुपये बोरी है, चावल पाँच सौ रुपये बोरी है, मेरी जेब में पचास रुपये है, तो मैं दस किलो नमक ले आया पाँच रुपये के हिसाब से, कुछ ना हुआ तो नमक बहुत सारा आ गया,
हाँ। <laughs> हाँ हाँ। <laughs> सही बात है।
पर नमक से थोड़ा मैं पूरी ज़िंदगी निकाल लूंगा।
<laughs> राइट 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 राइट।
तो ये गलती एक और चीज़ लोग करते हैं, जैसे अभी भी मैं लोगों से देखता हूँ तो बोलते हैं यार पैंतालीस लाख रुपए तो नहीं है मेरे पास। तो कोई दिक्कत नहीं है, सौ रुपये से शुरू करो। अभी इतनी अवेयरनेस एक्सचेंज वाले कर रहे हैं कि सौ रुपये से आप बिटकॉइन खरीदना शुरू कर सकते हो, आप उस चीज़ से स्टार्ट करो एंड धीरे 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 शुरू करो।
ठीक है। हम्म हम्म हम्म
मैं सजेस्ट करूंगा इनिशियली पहले दो तीन छः महीने जब तक आप कंफर्टेबल नहीं हो जाते, सिर्फ बिटकॉइन और इथीरियम खरीदो।
हम्म।
और थोड़ा थोड़ा करके खरीदो।
ओके।
जैसे अगर आपके पास दस हज़ार रुपये हैं तो मे बी आपने हर हफ्ते दो दो सौ रुपये का खरीद लिया, मतलब आप हर हफ्ते चार सौ रुपये डाल रहे हो।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
तो इससे क्या है, आपको पता है कि मेरे छः महीने के अंदर ये दस हज़ार रुपये पूरे खर्च हो जाएंगे।
हम्म।
बट छः महीने में आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा कि यार मार्केट की वोल्टिलिटी कैसे रहती है, एक दिन में प्राइस थर्टी फोर्टी परसेंट गिर जाता है, टेन परसेंट तब भी चढ़ जाता है।
ओके। ओके।
आपको एक्सचेंज यूज करना आ जाएगा, आपको समझ आ जाएगा कि किन किन लोगों को न्यूज़ में मतलब ट्विटर वगैरह बाकी जगहों पे फॉलो करना है।
ओके। ओके।
लर्निंग का प्रोसेस है, आप लर्न करोगे उतना ज़्यादा आप फ्यूचर में अर्न करोगे।
सही बात है। हम्म। सही बात है। ओके। और जब आप थोड़ा इन्वेस्ट कर देते हो तब आपका माइंड भी उस पर क्लिक होना चालू होता है। अगर सौ रुपए भी डाले तो आपको पता चलता है सौ का एक सौ दो हुआ है, नाइन्टी फाइव हुआ है, जो भी हुआ है वट तो आपका माइंड काम करता है, ज्यादा समझ सकता है आपका माइंड उस चीजों को। जब आपका पैसा लगता है तब आपकी अटेंशन भी ज्यादा होती है।
एग्जैक्टली।
<laughs> बिल्कुल।
हाँ, मतलब वही ना, जैसे कोई डिजिटल मार्केटिंग शुरू कर रहा है, अब आज के दिन में कोई फेसबुक एड्स में पहले दिन एक लाख रुपए खर्च कर दे तो लॉस से खाएगा वो, उसने ऐड तो सीखनी कभी चलानी।
हम्म। हम्म। Of course of course of course. <laughs> सही बात है।
तो सेम चीज यहाँ पर है।
Okay. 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 Okay Srijan भाई, एक क्वेश्चन मेरे माइंड में और आ रहा है कि जैसे हमने ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट हम हमारी टोटल इनकम का इन्वेस्टिंग के लिए रखते हैं, तो फिर इन्वेस्टिंग मतलब डाइवर्सिफाई करना चाहिए, मतलब मल्टीपल जगह पर इन्वेस्ट करना चाहिए वो सही रहता है, या एक ही जगह पे इन्वेस्ट करे वो सही रहता है?
हाँ जी।
क्या राय है आपकी इसके ऊपर?
ये डिपेंड करता है मतलब इंसान की सिचुएशन पर पर नॉर्मल जो एक हम बोलते हैं लॉ ऑफ एज जो होता है जो कहता है कि आपकी जितनी उम्र है उतना परसेंटेज आपका पोर्टफोलियो डेट या लिक्विड फंड में होना चाहिए, बचा हुआ आपका इक्विटी में या रियल एस्टेट और बाकी सारी चीज़ों में होना चाहिए।
हम्म। ठीक है। ओके।
तो जैसे आज मैं अट्ठाईस साल का हूँ तो मेरा अट्ठाईस परसेंट पोर्टफोलियो डेट फंड में या लिक्विड फंड में होना चाहिए और सेवेंटी टू परसेंट मेरा इक्विटी, क्रिप्टो, बाकी सारी चीज़ों में होना चाहिए।
ओके। हम्म। ओके। ओके।
ट्वेंटी एट परसेंट मेरे पास क्यों ऐसे हाथ में लिक्विड फंड में होना चाहिए, क्योंकि मान लो जैसे अभी ट्वेंटी ट्वेंटी मार्च में मार्केट क्रैश कर गई थी, भाई मेरे आंसू आ गए थे, मेरे पास पैसे नहीं थे इन्वेस्ट करने के लिए, मैंने खून के आंसू बहाए हैं कि तीन हज़ार डॉलर का बिटकॉइन पर पैसे ही नहीं है जेब में, कहाँ से इन्वेस्ट करूँ, लोन भी ले रखा है, कोई देगा भी नहीं अभी।
हम्म। ठीक है। अच्छा। अच्छा। सही बात है।
तो ट्वेंटी एट परसेंट सेव करने का लिक्विड फंड में यही रीज़न है कि अब दोबारा कभी फ्यूचर में इवन स्टॉक मार्केट भी लास्ट ईयर थर्टी फोर्टी परसेंट डाउन गई थी, जिन्होंने खरीदा वो डबल कर गए अपना पैसा।
हम्म। बिल्कुल।
तो <laughs> अच्छा आप हो स्मार्ट।
<laughs>
तो वही चीज़ है भाई कि अगर आपके अंदर वैसी वाली कैश अवेलेबल है, कभी मार्केट थर्टी परसेंट गिरती है और हर मार्केट गिरती है कभी ना कभी, वो पेशेंस का गेम है।
हाँ। हम्म।
तो उस टाइम पे ना आपके पास एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होती है जो आप लिक्विड फंड से यूज कर सकते हो।
ओके।
बाद में आपका पैसा बढ़ गया, वापस अपना लिक्विड फंड उतना कर लो। तो मिनिमम मतलब एक वो होता है ना कि जैसे आप वीडियो गेम खेल रहे हो, जैसे आप मान लो जो वीडियो गेम आपको याद होगा तो वीडियो गेम पार्लर होते थे बचपन में जिसमें सिक्के डालते थे और फिर गेम खेलते थे।
हम्म। हाँ। हाँ। बिल्कुल।
तो उस पार्लर में अगर आप गए और आपके सिक्के खत्म हो गए तो आपको बाहर भेजते थे।
राइट।
तो या तो सिक्के और खरीदो या तब आना जब पैसे हो।
हाँ सही है।
सेम चीज आपका इन्वेस्टिंग में है कि अगर पैसा खत्म हो गया तो फिर तब आना जब पैसे हो, और अगर पैसे हैं तो खेलते रहो।
ओके। ओके।
ठीक है।
तो twenty eight percent liquid fund, seventy two percent आपका बाकी चीज़ों में।
ओके ओके, बाकी चीजों के अंदर करना चाहिए।
हाँ जी।
और बाकी चीजों में थोड़ा कुछ और बताएंगे कि कहाँ कहाँ करना चाहिए, लाइक जैसे स्टॉक भी हुआ, क्रिप्टो भी हुआ, या एफडी भी हुआ, कहाँ मतलब करना बेटर है? आपकी चॉइस, आपकी फेवरेट चॉइस कहाँ है, कहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए? क्रिप्टो तो आप, आप कर रहे हो तो समझ आ रहा है, क्रिप्टो तो आपके लिए बेस्ट है, लेकिन ज्यादातर क्रिप्टो के बाद में भी कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए और क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है हमारे इंडिया में इन्वेस्ट करने के लिए?
हम्म। ओके भाई, अ, सबसे पहले ना देखो, मेरा ऐसा जो मैंने, मैं इसको बोलता हूँ इन्वेस्टिंग ऑर्डर ऑफ ऑपरेशंस, जो मैंने एक अपने मेंटोर से सीखा है उसका। मेरा क्या है, सबसे पहले मैंने जैसे आपको बताया कि मैंने हेल्थ इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस ले रखी है, तो मेरे पच्चीस हज़ार रुपये साल के वहीं जाते हैं, मैंने लिखा हुआ है, ठीक है, ये भी मेरे लिए काइंड ऑफ इन्वेस्टमेंट ही है।
हम्म। ठीक है। ठीक है। ओके।
Then second चीज़, मेरा एक लर्निंग फंड है, तो लर्निंग फंड में मैं हर महीने टेन परसेंट पैसा डालता हूँ।
हम्म। ओके।
लर्निंग फंड का क्या मतलब है कि ये मैंने राहुल भटनागर भैया से सीखी है, उनसे मैंने ये चीज़ सीखी थी कि अ, आपके पास कभी ना कभी आपको फ्यूचर में कोई ना कोई स्किल अपग्रेड के लिए कुछ खरीदना पड़ेगा, है ना।
ओके। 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 ओके।
उस चीज़ को प्लान करके चलो। जैसे आप महीने के अगर पचास हज़ार रुपये कमाते हो, हर महीने पाँच पाँच हज़ार रुपये सेव करते रहो।
हम्म। हम्म।
शायद आपको इस महीने कोई कोर्स ना खरीदना पड़े, इस महीने कोई हो सकता है इवेंट में ना जाना पड़े, बट कल को जाना पड़ेगा तो आप अपने लर्निंग फंड को यूज कर सकते हो।
हाँ। ओके।
तो सेम चीज़ है, मैं अपना टेन परसेंट लर्निंग फंड वगैरह के लिए रखता हूँ। मैं हर महीने दस परसेंट अपनी इनकम साइड कर देता हूँ, जो मैं बुक्स हो गए, कोर्सेज हो गए, और ये जो कंसल्टेंट्स वगैरह होते हैं उनको पे करने के लिए यूज़ करता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो मेरा सेल्फ लर्निंग के लिए है, जो मैं अपने स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहता हूँ।
ओके। ओके। ओके।
Then मैं टेन परसेंट रखता हूँ अपना ये जो बिजनेस लर्निंग है, मतलब सेल्फ लर्निंग एक साइड हो गई, पर बिजनेस लर्निंग के लिए भी मेरे पास कुछ पैसा होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे मेरे को कोई नया टूल ट्राई करके देखना है, ऑटोमेशन वगैरह ट्राई करनी है, कोई बंदा हायर करना है टेस्टिंग के लिए, वहाँ पर भी मेरे पास होना चाहिए।
हम्म। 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 ओके।
Then मैं twenty eight to thirty percent अपना मिनिमम रखता हूँ इसमें लिक्विड या डेट फंड में।
हम्म।
जैसे पीपीएफ हो गया, ये पाँच साल का लॉक इन के साथ आता है, बट ठीक है, मतलब मैंने इसमें अलग से वो भी बनाया था पॉडकास्ट शायद कि मैं पीपीएफ में क्यों इन्वेस्ट करता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्मार्ट डिसीजन नहीं है बट मैं फिर भी करता हूँ।
ओके।
और सिमिलरली मैं एनपीएस में करता हूँ, नेशनल पेंशन स्कीम हो गई तो उसमें थोड़ा सा टैक्स बेनिफिट के लिए, तो वहाँ पे मेरा थर्टी परसेंट हो गया जो भी मेरा इन्वेस्टिंग का परसेंटेज है।
ओके। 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 ठीक है। ओके।
तो थर्टी टेन टेन ट्वेंटी मतलब फिफ्टी, और जो इंश्योरेंस वगैरह उसको भी मान लेते हैं ट्वेंटी हो गया वो।
हम्म। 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 हाँ, सही है।
अब मैं अपना डालता हूँ फिफ्टीन परसेंट इक्विटी में, जैसे म्यूचुअल फंड्स हो गए, तो उस म्यूचुअल फंड में मेरा एक इंडेक्स पैसिव फंड चल रहा है, जैसे जो नॉर्मल निफ्टी का फंड होता है, यूटीआई म्यूचुअल फंड है, प्योरली पैसिव है, उसमें मुझे कुछ नहीं करना, बस पैसा कट रहा है जितना वो, जैसे हम बोलते हैं कि सेंसेक्स ने इस साल या मार्केट ने इस साल दस परसेंट का रिटर्न दिया,
ओके। हम्म। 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 हम्म।
हम्म
ये फंड एग्जैक्टली जो भी हमारी सेंसेक्स में निफ्टी में मार्केट्स हैं टॉप फिफ्टी टॉप हंड्रेड कंपनीज हैं उनमें पैसा डालता रहता है।
हम्म हम्म, ओके
तो ये purest form of passive investing है। सिमिलरली मैंने एक यूएस का S and P five hundred fund ले रखा है।
ओके
तो वो भी प्योरली पैसिव फंड है तो वो टॉप की कंपनीज में इन्वेस्ट करता रहता है और ये बेंचमार्क रिटर्न देती है।
ओके
यूएस का मैंने इसलिए लिया क्योंकि मेरे को यूएस एक टेक सेंटर दिखता है जो अगले दस साल अच्छी ग्रोथ की पॉसिबिलिटी रखता है क्योंकि मोस्टली सारी टेक कंपनीज वहीं बेस्ड हैं।
okay okay ओके ओके ओके
और उसके बाद मैं एक्टिवली स्टॉक्स वगैरह नहीं खरीदता और मैंने आज तक एक भी स्टॉक नहीं खरीदा।
ठीक है।
तो उसके लिए मैंने खुद को कवर करने के लिए, क्योंकि मेरी रिस्क प्रोफाइल और बाकी सारी चीज़ों से मैच करता है, तो मैंने दो स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड ले रखे हैं, एक एक्सिस का एक एसबीआई का, जो ओवरलैप नहीं करते एक दूसरे को, अलग अलग सेक्टर्स में है।
हम्म। ओके। ओके। ठीक है।
तो फंड्स के मामले में सिंपल चार फंड रखे हैं। जिस दिन मैं अगर स्टॉक्स शुरू करता हूँ और मेरे स्टॉक्स मेरे म्यूचुअल फंड की तरह मैच करते हैं तो मैं शायद म्यूचुअल फंड रोक दूंगा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो अभी के लिए मेरे पास वो टाइम नहीं है करने का, तो सिंपल यहाँ पर then बचा हुआ पंद्रह परसेंट मैं क्रिप्टो में डालता हूँ।
ओके। Okay.
और वहाँ पर भी मेरा हर महीने ऐसा रहता है कि मिनिमम थर्टी परसेंट मेरा क्रिप्टो में भी स्टेबल कॉइन में रहता है, यूएसडीटी वगैरह, ताकि कभी डिप आए तो मैं खरीद सकूँ।
Okay okay. Okay okay.
बाकी सेवेंटी परसेंट फिर मैं इन्वेस्ट करता हूँ।
Okay. Okay okay great.
हाँ जी।
यानी सभी जगह आप एनपीएस हुआ, पीपीएफ हुआ, म्यूचुअल फंड हुआ, क्रिप्टो हुआ, सभी जितने भी इंश्योरेंस हुआ, जितने भी इन्वेस्टमेंट के मॉड्यूल्स हैं, सब जगह आप पैसा डालते रहते हैं और डालना भी चाहिए। मैं भी इसको मानता हूँ, मैं भी इस चीज को फॉलो करता हूँ। <laughs> अच्छी बात है।
भाई सब जगह मैं पैसा, मतलब just to again be clear, सब जगह मैं पैसा इसलिए डालता हूँ क्योंकि वो कोई पर्पस सॉल्व करता है और वो मेरे पॉइंट ए से पॉइंट बी जाने में हेल्प करता है।
ओके. Okay okay okay, got it.
तो जो चीज़ मेरा पर्पस सॉल्व नहीं करती उसमें मैं नहीं डालता,
Okay okay okay.
चाहे वो जितना अच्छा रिटर्न दे रही हो, पर अगर मेरा पर्पस सॉल्व नहीं कर, जैसे एनएफटी है, बहुत सारे लोग एनएफटी में करते हैं, मैं एनएफटी में नहीं करता, वो मेरा पर्पस सॉल्व नहीं करती, ना मेरा कोई नीड है कि मैं, ना मेरा कोई अभी टाइम है मेरे पास जो मैं एनएफटी सीखूं।
हम्म। हाँ बिल्कुल। ओके। ठीक है। ठीक है ठीक है। ओके।
तो मैं वही चीज़ें करता हूँ जो मेरा एक पर्पस सॉल्व करती हैं और मेरे प्लान में फिट होती हैं।
ओके। ठीक है। तो सृजन भाई ना देखो, काफी लंबा पॉडकास्ट हो गया, आई थिंक हम इसे एंड कर देंगे, ऑडियंस बोर ना हो जाए।
हाँ जी।
ऑडियंस देखिए, आपने अभी तक काफी बार कहा कि अपने आप को पहचानो, अपना पर्पस फाइंड करो, इसको थोड़ा डिफाइन करेंगे, मतलब पर्पस से मतलब क्या आप कहना चाहते हैं, लाइक आप थोड़ा समझाएंगे, और पर्पस यानी एक सादी लैंग्वेज में आप डिफाइन कर सके कि कैसे, मतलब अगर यूजर खुद को भी लेके बैठा है पर्पस, तो उसको ये समझ आना चाहिए कि भाई मुझे गाड़ी लेनी है तो वो मेरा पर्पस है, या फिर मुझे कपड़े अच्छे पहनने वो मेरा पर्पस है। मतलब पर्पस से आपका मीनिंग क्या है? मतलब जैसे म्यूचुअल फंड्स में आप डालते हो तो उससे कोई पर्पस है, एनपीएफ, एनपीएस में डालते हो तो उससे पर्पस है, तो उसको थोड़ा डिफाइन करके एक्सप्लेन कर सकते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैं भूल भी गया था इसको ऐसे एक्सप्लेन करना। दो चीज़ें हैं, एक को हम बोलते हैं गोल बेस्ड इन्वेस्टिंग, जैसे आपने बोला, तो मेरा जैसे कुछ कुछ म्यूचुअल फंड किसी पर्टिकुलर रीजन की वजह से ही है।
हम्म।
जैसे जो मेरा स्मॉल कैप फंड है वो दो मैं ये सोच के चल रहा हूँ कि मैं अगले बीस साल तक एक्टिव रखूंगा, और उसका पर्पस सिंपल ये है कि बीस साल बाद मेरे पास एक हाथ में रिटायरमेंट मनी होगा, क्योंकि स्मॉल कैप अच्छा रिटर्न देते हैं over a span of long years, like दस साल पंद्रह साल के हिसाब से।
हम्म। ठीक है। ठीक है। ठीक है।
सिमिलरली जो मेरा एनपीएस है वो मेरे को सिक्सटी के एज में रिडीम होगा, सेम रिटायरमेंट के लिए काम आएगा।
ओके।
देन जो मेरा इंडेक्स फंड है, ये मेरा फंड है मेनली जो मान लो पाँच साल बाद खर्चा करना है मुझे कुछ, उसके लिए शॉर्ट टर्म के लाइक मीडियम टर्म के खर्चे के लिए।
हम्म हम्म हम्म।
जो मेरा लिक्विड फंड है या जो मैंने थोड़ा बहुत बैंक अकाउंट में फिक्स डिपॉजिट वगैरह में डाल रखा है या आरडी करा रखी है, वो मेरा नेक्स्ट छः महीने खर्चे के लिए, एक साल खर्चे के लिए, इन चीज़ों के लिए है।
ओके। हम्म हम्म। ओके okay ओके
तो इसे हम बोलते हैं गोल बेस्ड इन्वेस्टिंग। आपने एक गोल तय कर लिया कि मेरे को छः महीने में एक लैपटॉप खरीदना है, उसके लिए मेरे को पचास हज़ार रुपये चाहिए।
ओके। हम्म। ठीक है। हाँ हाँ।
पचास हज़ार रुपये मार्केट में डालना रिस्की है, बट पचास हज़ार रुपये में मैं लिक्विड फंड में डाल सकता हूँ अभी।
हाँ। ओके।
तो मेरे को रिटर्न भी नौ दस परसेंट का दे देंगे, आठ परसेंट का दे देंगे और मेरा पैसा भी सेव रहेगा।
ठीक है।
इन्फ्लेशन की वजह से कम भी नहीं होगी पैसे की वैल्यू।
Okay okay okay.
और सेकंड पर्पस का पार्ट है कि आप अगेन जैसे मैंने बोला कि वो ए से बी आपको ले जाएगी एंड एक टूल है।
हम्म
अल्टीमेटली आप उस टूल की वजह से अपनी लाइफ में क्या चेंज चाहते हो।
हम्म
जैसे देखो मेरे को भाई तीन चार चीज़ों का बहुत शौक है।
हम्म
मुझे बुक्स पढ़ने का बहुत शौक है, मुझे स्पोर्ट्स का बहुत शौक है, मेरे को मूवीज़ का बहुत शौक है, नई जगहों पे घूमने का दोस्तों के साथ बहुत शौक है, और मेरे को सोना बहुत पसंद है।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
तो मेरा पर्पस है कि मैं ये अपनी आने वाले जैसे और कुछ साल हैं उसमें बहुत मेहनत करके अच्छा खासा पैसा कमा के इन्वेस्ट करूँ ताकि मैं इस चीज़ को भी लाइफ में एंजॉय कर सकूँ।
ठीक है। ओके ओके।
मेरे को बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं एक्सप्लोर करना चाहता हूँ। मैं जैसे मेरा एक ड्रीम है कि मेरे को मिनिमम दो बुक्स जो कभी संस्कृत में लिखी गई हैं उनको हिंदी में ट्रांसलेट करना है।
ओके।
तो मेरे को वो चीज़ सीखनी है आउट ऑफ क्यूरियोसिटी कि कैसे करा जाता है और वो सारी चीज़ें हैं।
ठीक है।
सिमिलरली मुझे बायो हैकिंग, बायोकेमिस्ट्री सीखनी है।
ओके।
मुझे एक बार फिजिक्स सीखनी है क्योंकि मैं फेल हुआ था तो मेरे को है कि एक बार वो भी कोई पार्ट तो सीखूंगा ही सीखूंगा। ऐसे ही वो करना है, स्विमिंग सीखनी है या अ, से मुझे एक बार मैराथन भी भागनी है, जैसे स्कीइंग सीखनी है।
अच्छा। ओके। ओके।
तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो मैं अपनी पर्सनल लाइफ में करना चाहता हूँ।
हम्म
तब कर सकता हूँ जब मेरा जो काम है वो मुझे वो टाइम अलाउ करे और जो मेरा Personal Finance है वो मुझे वो पैसा दे जिससे मैं इसे परस्यू कर सकूँ।
हम्म हम्म। ओके।
तो ये मेरा इसका पर्पस है। मैं इसको इसलिए करना चाहता हूँ कि मैं अपनी फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करूँ, ज़्यादा एक्टिविटीज़ वगैरह कर सकूँ ऑन अ पर्सनल साइड, और मेरे जो गोल्स हैं वो अचीव हो सकें।
हम्म हम्म। Okay okay, got it. Okay, मतलब सभी के पीछे कुछ ना कुछ रीजन होता है, उसी रीजन के रिलेटेड आप अपना एक इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं कि भाई मुझे थोड़े टाइम बाद ये घूमने जाना है तो भाई वो वाला फंड अभी से मैनेज करते रहो। इस तरह से कैसा भी एक पर्पस बना के आप स्टार्ट कर सकते हो।
हाँ।
काफी अच्छा समझ गया, पर्पस मीनिंग क्लियर हो गया कि मतलब आपका छोटा गोल है या बड़ा गोल है, उस गोल के अकॉर्डिंग आप एक अच्छा सा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी सिलेक्ट करो, उसमें इन्वेस्ट करते रहो।
एग्जैक्टली। हाँ।
ओके।
राइट, मतलब आइंस्टाइन ने एक चीज बोली थी, पता नहीं बोली या नहीं बोली, इंस्टाग्राम पे तो वही लिखा होता है कि if I have one hour to solve a problem, I spend first fifty five minutes in understanding the problem and next five minutes in finding the solution.
हाँ हाँ हाँ। okay. Okay. Right.
तो मैं वही चीज में बिलीव करता हूँ कि एक बार मैं अपनी पूरी सिचुएशन समझ गया, उसके बाद मैं ये सारी चीजें ऐसे सेट कर सकता हूँ कि मेरी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दें।
हाँ। ठीक है। ठीक है।
बट मैं बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करता हूँ वो प्रॉब्लम को समझने के लिए, पूरा इन आउट हर डायमेंशन से, हर एस्पेक्ट से।
Okay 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 got it. Okay Srijan भाई, धन्यवाद करना चाहूंगा आपका। मैं काफी सारा नॉलेज आपने प्रोवाइड किया, आप चैनल पे आए इसके लिए भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और ऑडियंस का भी धन्यवाद कि उन्होंने अभी तक देखा, इसके लिए आप भी यहाँ तक बने रहे। Thank you, thank you so much Srijan भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much Shahbaz भाई मेरे को बुलाने के लिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
Okay,
and I hope audience ने काफ़ी चीज़ें सीखी होंगी।
of course of course of course.
हाँ जी।
Okay ठीक है ऑडियंस, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट के अंदर। चैनल अगर ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye guys.